Hello my beautiful soul family, hope कि आप सभी लोग अच्छे हैं और अपने लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं। यूनिवर्स से मैं प्रे करती हूँ कि आप सभी लोगों के सारे विशेष पूरे हो जाएं और जैसे ज़िंदगी आप चाहते हैं वैसे ज़िंदगी आप सभी लोगों को मिले। वेल, आज का जो हमारा टॉपिक है जिसमें कि आपको ये पता चलने वाला है कि क्या आपके भाग्य में सच्चा प्यार लिखा है या नहीं। यूनिवर्स ने, ईश्वर जी जैसा अल्लाह वाहे गुरु ने आपकी किस्मत में, आपके भाग्य में एक ब्यूटीफुल सी लव स्टोरी लिखी है या नहीं लिखी है, ये आपको आज इस रीडिंग में डेफिनेटली पता चलने वाला है, वो भी डिटेल में, क्योंकि मैं कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती हूँ कंटेंट को लेकर, मैं डिटेल रीडिंग बनाती हूँ ताकि आप सभी लोगों को अच्छे से इन्फॉर्मेशन मिले। तो अगर किस्मत में लिखे हैं तो ये पर्सन कौन है, कहाँ रहते हैं, कौन से स्टेट के हैं, कौन से कंट्री के हैं और इनका नेचर कैसा है, इनकी पर्सनालिटी कैसी है, ये पर्सन आपको कैसे अप्रोच करेंगे, कैसा आप दोनों के बीच में, अ, प्यार होगा, रिलेशन होगा। क्योंकि आपके यहाँ पे नेक्स्ट लव स्टोरी की बात हो रही है, ट्रू लव स्टोरी की बात हो रही है। ऐसा कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पास्ट के पर्सन हो, कुछ लोगों के लिए हो सकता है प्रेजेंट के पर्सन हो, एंड कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि कोई न्यू पर्सन हो। तो ये सब मैं आपको क्लैरिफाई करके बताऊंगी कि आखिर ये है कौन और आप दोनों का फ्यूचर क्या हो सकता है, आखिर आपके लाइफ में ये ट्रू लव स्टोरी क्यों होगी, ठीक है, इससे क्या आपको फ़ायदा होगा, क्या फ्रूटफुल रिजल्ट मिलेगा, कितना सेक्रीफाइस, कितना कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है। तो ये पूरी जर्नी जो है यहाँ पे इस रीडिंग में देखने वाले हैं। कुछ नहीं करना है, सबसे पहले लाइक एंड सब्सक्राइब करके आप सभी लोगों को अलाइन हो जाना है, फैमिली मेंबर बन जाना है और personal reading के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। किसी भी टॉपिक पे आप अपनी personal reading ले सकते हैं, मैरिज हो, लव लाइफ हो, करियर हो, पास्ट लाइफ रिग्रेशन हो, करंट फीलिंग हो, क्रश की फीलिंग हो, ठीक है, जो भी चीज़ें आप देखना चाहते हैं ले सकते हैं। किसी और के लिए आपको रीडिंग देखना है, ठीक है, तो आप उनके लिए भी रीडिंग देख सकते हैं, ले सकते हैं। तो आप ध्यान रखिएगा, मैं नंबर नहीं देती हूँ, लेकिन आप दुनिया के किसी भी कोने में तो भी अपनी रीडिंग आराम से ले लेंगे जब आएंगे, ठीक है, Gmail में बात करेंगे और इंस्टा आईडी का जेन्युइन लिंक क्लिक करके आएंगे तो भी आपका आराम से रीडिंग बुक हो जाएगा। तो देर किस बात की, बुकिंग कर लीजिए, ठीक है, और कुछ डिस्काउंट वगैरह आपको चाहिए होगा तो वो भी आपको मिल जाएगा, इसलिए टेंशन फ्री होकर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वैसे ये जो रीडिंग है आपकी टाइमलेस है, मेल हो फीमेल हो, फर्स्ट सेकंड थर्ड मैरिज वाले, L G B T Q community, ठीक है, आप सोल है ना, ये मैटर करता और कुछ मैटर नहीं करता, तो आप इस रीडिंग को आराम से देख सकते हैं, कभी भी देख सकते हैं, एक साल दस साल बाद भी देख सकते हैं, ठीक है, आपसे रेजोनेट करेगी ही करेगी। वेल, यहाँ पे आप रीडिंग जल्दी से शेयर कीजिए, इससे क्या होगा कि आपका ही कर्मा अच्छा होगा, इसलिए मैं बोलती हूँ। वेल, यहाँ पे अब मैं आपको बताऊंगी आप सभी को पायल सिलेक्शन कैसे करना है। यहाँ पे दो पायल है, ठीक है, तो दोनों पायल मैं बता देती हूँ, दिखा देती हूँ, उसके साथ साथ मैं आपको पॉज करके दिखाऊंगी ताकि अपना समय लेके आप लोग सेलेक्ट कर पाएँ। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टाइम स्टैम्प मिल जाएगा, तो क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली अपने पाइल पे पहुंच जाएंगे, ठीक है, और अपनी रीडिंग को एंजॉय कर सकते हैं, चीज़ें सीख सकते हैं। सबसे पहली बात, अगर आपका बर्थ डेट वन से फिफ्टीन के बीच में आता है तो पाइल वन आपकी रीडिंग होगी, एंड ये बर्थ डेट किसी भी मंथ का हो सकता है, ठीक है। एंड यहाँ पे जो आपका कार्ड है वो है बैलेंस का।
This is for pile one. Okay, किस तरह का कनेक्शन होगा आपके ट्रू लव स्टोरी वाले पार्टनर जो है उनके साथ, वो भी आपको यहाँ पे डिटेल में पता चलेगा। वेल, यहाँ पे अगर आपका बर्थ डेट 16 से 31 के बीच में आता है तो पाइल टू आपकी रीडिंग होगी। और यहाँ पे जो आपके लिए कार्ड है वो है आपका फॉरगिवनेस का, ठीक है। सो, अब आपको जो है इंट्यूटिवली सेलेक्ट करना है भगवान ईश्वर जी जैसा लवाही गुरु जिसे आप मानते हैं उनका नाम लेकर। अब मैं आपको पॉज करके दिखाऊंगी, इसके बाद में मिलूंगी आपको आपके रीडिंग पे। हे पाइल वन, होप कि आप अपने इस बर्थ डेट को सेलेक्ट करके आए हैं। 1 से 15 के बीच में आपका बर्थडे आता होगा, या फिर आपने सेलेक्ट किया है इस ब्यूटीफुल बैलेंस कार्ड को। सो देखते हैं कि क्या आपके भाग्य में सच्चा प्यार लिखा है या नहीं, और अगर लिखा है तो ये पर्सन कैसे हैं, कैसे ये पर्सन आपकी लाइफ में इंटर करेंगे, कैसा इस पर्सन का नेचर हो सकता है, पर्सनालिटी हो सकती है, क्या रहा है इस पर्सन का पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर, सब कुछ यहाँ पे आपको डिटेल में पता चलने वाला है। तो जल्दी से पहले लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, फैमिली मेम्बर बन जाइए और पर्सनली के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। किसी भी टॉपिक पे आप अपनी personal reading ले सकते हैं और दुनिया के किसी भी कोने में है तो भी आप अपनी personal reading आराम से बुक कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टा आईडी का जेन्युइन लिंक मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने कुछ 4 टैरो कार्ड्स लिए हैं, यहाँ पे साथ साथ मैं कुछ और भी इंफॉर्मेशन लूँगी, ठीक है। तो आप सभी लोगों को रहना है एकदम positive. Please God give me accurate message बताइए जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं, क्या उनकी किस्मत में सच्चा प्यार लिखा है या नहीं। आप अलाइन रहेंगे तो आपके लिए परफेक्ट मैसेज आएगा और आपको ये पता चलेगा कि आपकी किस्मत में है या नहीं सच्चा प्यार, और अगर है तो कैसे है वो इंसान, ठीक है, और कैसी रहेगी जर्नी। तो यहाँ पे मैंने कुछ कार्ड्स लिए हैं, यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि और भी कुछ कार्ड्स ले लेने चाहिए। वेल, चलिए रीड करना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आपने यहाँ पे जो कार्ड चूज़ किया है या फिर जिस कार्ड ने आपको चूज़ किया है, वो कार्ड आपको ये बता रहा है कि रिश्ते में बहुत ही ज़्यादा बैलेंस होगा और एक ग्रेट रिलेशनशिप आप डिज़र्व करते हैं। यस, डेफिनेटली आपकी किस्मत में लिखा है एक बहुत ब्यूटीफुल, एक सच्चा लव स्टोरी, ठीक है, true new love story. True new love story इसलिए क्योंकि ये कोई न्यू पर्सन होंगे जो कि आपके लाइफ में आएंगे। मुझे यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि अभी तक आपके लाइफ में कोई ऐसा है ही नहीं जो कि आपके ट्रू लव किया हो, ठीक है। फैमिली मेम्बर्स हो सकते हैं, वो एक अलग बात है, ठीक है, आपके भाई बहन हो गए, पेरेंट्स हो गए, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एक ग्रेट रिलेशनशिप हो, एक लविंग रोमांटिक रिलेशनशिप हो, हो सकता है कि आप पहले रिलेशनशिप में भी रहे होंगे लेकिन कभी वो रिलेशनशिप वर्कआउट नहीं किया होगा और आपने सोचा होगा, एक ना एक टाइम सोचा होगा कि यही मेरे ट्रू लव है, यही मुझसे ट्रू लव करते हैं, पर ऐसा मुझे कोई इंसान अभी तक दिखाई नहीं दे रहा। हो सकता है कि आपने बहुत ज़्यादा पैम्पर किया हो, आपने बहुत ख्याल रखा हो, लेकिन सामने से आपको वो एफर्ट देखने को नहीं मिला, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे ये क्लियर हो चुका है कि यहाँ पे आगे आने वाले टाइम में आपके लाइफ में डेफिनेटली एक ट्रू न्यू लव स्टोरी होगी जो आपकी किस्मत में लिखा है कि हाँ आपको सच्चा प्यार मिलेगा। साथ साथ कैसा हो सकता है तो एक ग्रेट रिलेशनशिप होगा। शुरुआत कैसे होगी वो सब मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि इस रिश्ते में बहुत सारा चैलेंजेस भी आएगा। इस ये ट्रू न्यू लव स्टोरी जो है आपकी, देखिए सच्चा प्यार की बात है, ट्रू लव की बात है, तो उसमें बहुत सारे एफर्ट लगाने पड़ते ही हैं। कुछ लोगों का बहुत स्मूथ रहता है बिना एफर्ट लगाए हुए, कुछ लोगों का एफर्टफुल होता है रिश्ता तो और भी निखर कर जो है सामने आता है। तो मुझे आपका ये दिखाई दे रहा है कि आप दोनों के बीच में बहुत ही ज़्यादा समझदारी होगी, बैलेंस होगा, प्यार होगा, एक दूसरे से अग्री करोगे, कभी-कभी डिसअग्री करोगे तो बहुत ज़्यादा चैलेंजेस आएंगे। आप दोनों के बीच में भी चैलेंजेस आ सकता है और बाहरी चैलेंजेस भी आ सकता है, लेकिन ये रिश्ता जो है बहुत ज़्यादा एक दूसरे के लिए सपोर्टिव, मतलब आप दोनों एक दूसरे को सपोर्ट कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं कि किस तरीके से चैलेंजेस होगा और किस तरीके से क्या कुछ होगा। तो सबसे पहले ओ my god that's great, यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। सबसे पहले यहाँ पे आप ये जान लीजिए कि आप दोनों का जो फ्रूटफुल रिजल्ट होगा, ठीक है, आपके लाइफ में जो ये ट्रू पर्सन आएंगे, जो आपसे ट्रू लव करेंगे, सच्चा प्यार करेंगे, वो इंसान आपको कमिटमेंट देंगे शादी के लिए, और उनका फ्यूचर क्या होगा, आपके साथ शादी ही होगा, ठीक है, क्योंकि ट्रू लव स्टोरी का फ्यूचर भी इसी तरह होना चाहिए ताकि साथ में रहे, ज़िंदगी भर एक फेयर टेल एंडिंग हो। तो यस, ये तो नॉर्मल सी बात है कि रिलेशनशिप में आओगे, ठीक है, इस पर्सन से कैसे कब कहाँ मिलोगे वो सब मैं आपको बताऊंगी। लेकिन यहाँ पे जो बात यह है कि आपकी जो ट्रू लव स्टोरी होगी, कुछ लोगों का ऐसा भी होता है कि बिछड़ना पड़ता है, अलग होना पड़ता है, लेकिन आप देख सकते हैं कि आपका तो बहुत अच्छा है, शादी होगी, पहला कार्ड खुद देख सकते हो, कोई यहाँ पे बटरिंग नहीं हो रही है, मैसेज खुद ही यहाँ पे आ चुका है कि यस, आपके ट्रू लव स्टोरी से ही आपकी शादी होगी, ट्रू लव पार्टनर जो है उनसे ही आपकी शादी होगी, कोई एरो गैरो से शादी नहीं होने वाली। मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि इस पर्सन का प्रोफेशन एथलीट भी हो सकते हैं आपके पर्सन, ठीक है, बिजनेस ओनर भी हो सकते हैं, फायर फाइटर हो सकते हैं, तो बहुत ही प्रोफेशनल एथलीट, ठीक है, बिजनेस ओनर, ये सब मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। या फिर ये पर्सन एक गवर्नमेंट ऑफिसर भी हो सकते हैं, पॉलिटिकल फिगर भी हो सकते हैं, ठीक है, प्रोफेशनल गेमर भी हो सकते हैं। ये सब मुझे यहाँ पे इस पर्सन का प्रोफेशन दिखाई दे रहा है इस सारे कार्ड के थ्रू। तो आपका इस पर्सन के साथ जो रिलेशनशिप शुरू होगा, ऐसा भी हो सकता है कि डायरेक्टली आपको मैरिज का ही प्रपोजल मिले, ठीक है, शादी का प्रपोजल मिलेगा, चार महीने तक अच्छे से आप दोनों के बीच में सब कुछ चलेगा, बातें बातें चलेंगी, ठीक है, और शादी तो फिक्स हुई रहेगी। फिर आप दोनों के बीच में जो शादी होगा तब एक बहुत धमाकेदार ब्यूटीफुल शादी होगा, ठीक है। तो ये बात ज़रूर ध्यान में रखिएगा, ये कुछ लोगों की शादी यहाँ पे फिक्स हो रही है, उसके बाद आप दोनों का रिश्ता निखर रहा है, ब्यूटीफुल हो रहा है, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे नाइन्टी परसेंट लोगों के लिए चांसेस ये है कि आपकी ये जो पर्सन है, ये जो सच्चा प्यार करने वाले इंसान है, ये आपसे शादी ज़रूर करेंगे, कमिटमेंट ज़रूर देंगे, ठीक है। मतलब ये कोई ऐसा फेक कमिटमेंट नहीं देंगे कि मैं तुमसे शादी करने के लिए रेडी हुई है वो। जब ये शादी करने को रेडी हो जाएंगे, ये आपको कह देंगे कि मैं अब तुमसे शादी करना चाहता हूँ, अब इस रिलेशनशिप को एक नया मोड़ दे देना चाहिए।
ठीक है, तो ये चीज़ होगा आपके पर्सन का। मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि इस बात को क्लैरिफाई करते हैं कि आपके जो पर्सन है इस कार्ड के थ्रू कि कैसे है। ओके, मुझे ऐसा लग रहा है ये पर्सन एक आर्टिस्ट हो सकते हैं, शेफ हो सकते हैं या फैशन डिज़ाइनर भी हो सकते हैं, फैशन के फील्ड से हो सकते हैं, ठीक है, लाइक ऑर्गेनाइज़र हो सकते हैं, इंजीनियर हो सकते हैं, कोई सेलिब्रिटी की भी एनर्जी दिखाई दे रही है, स्टाइलिस्ट हो सकते हैं, और डिजिटल मार्केटिंग हो सकता है इनका, फाइनेंशियल एडवाइज़र हो सकते हैं। वेल, यहाँ पे दो कार्ड है, तो सबसे पहले इस पर्सन के नेचर को जानेंगे कि ये पर्सन कैसे है। सबसे पहले मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है कि आपके ये जो पर्सन है, ये जो ट्रू पर्सन होंगे, इनको सिंगिंग बहुत पसंद होगा। ये पर्सन एक सिंगर हो सकते हैं, म्यूजिशियन हो सकते हैं, ठीक है। और ऐसा हो सकता है कि आप खुद भी सिंगर हो या फिर आपको बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता हो म्यूज़िक फील्ड, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लगा कि हाँ, ये पर्सन हो सकते हैं। साथ साथ मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों साथ मिलके अपनी ज़िंदगी की, ठीक है, लाइक प्यार की, लव ऑफ लाइफ की गाना या फिर कह सकते हैं म्यूज़िक को गाओगे, मतलब ज़िंदगी को ब्यूटीफुल बनाओगे, ये चीज़ कहा जा रहा है। तो आपके ये जो पर्सन है ये बहुत ही लविंग पर्सन है। ये ऐसे इंसान है जो कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हार्टेड है, लोगों के साथ बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करके चलने वाले, शांति से रहने वाले इंसान हो सकते हैं, ठीक है। और दूसरी बात यहाँ पे ये है कि मे बी ये पर्सन पीपल प्लीज़र भी हो सकते हैं, इनकी कभी गलती ना रहे तो भी ये जो पर्सन है माफ़ी मांग लेना, ठीक है। मतलब इनका ये होगा कि सामने वाले के साथ जो मेरा लव वंस है, जो मेरा वेल विशर है, वो मेरे साथ अच्छे से रहे, खुश रहे। तो इनका ये रहता होगा कि मैं लोगों को कैसे खुश रख सकूँ, ठीक है। लोगों से इनको बहुत ही ज़्यादा प्रभाव पड़ता होगा इनके लाइफ में, ऐसा मुझे यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है। तो आपके ये जो पर्सन है ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग हीलर हो सकते हैं दूसरों के लिए, ठीक है। इनके लाइफ की भी बात होगी, लेकिन यहाँ पे दूसरों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो पर्सन है ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हीलर हो सकते हैं, टैरो रीडर, एस्ट्रोलॉजर, ये सब भी इनका हो सकता है, ठीक है। प्रोफेशन भी हो सकता है। तो आप देख सकते हैं कि बड़े दिल से लोगों की हेल्प करते होंगे, पैम्पर करते होंगे, गाइड करते होंगे। दूसरी बात मैं आपको यहाँ पे ये बताना चाहती हूँ कि आपके ये जो पर्सन है, ऐसा हो सकता है लाइक शादी वादी होता है उसको ऑर्गेनाइज करते हो, तो यहाँ पे ये चीज़ है कि इनका अगर फैमिली के साथ रिश्ता देखा जाए तो बहुत हैप्पी फैमिली होगा। और अगर आप इस पर्सन के साथ रिश्ते में आते हैं तो ये पर्सन आपको अपना फैमिली ही मानेंगे और इस पर्सन के साथ आपका एक हैप्पी फैमिली जैसा रिश्ता रहेगा, ठीक है। आप दोनों के बीच में नोक-झोंक होगी, आप दोनों के बीच में ब्रेकअप होगा, ठीक है, मतलब नाम का ब्रेकअप होगा, आप दोनों अलग होगे एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, उससे ज़्यादा नहीं। फिर इस पर्सन के साथ आपका रियूनियन हो जाएगा। कुछ दिनों के लिए, कुछ लोगों के लिए कुछ दिन भी हो सकता है, दस दिन पाँच दिन भी हो सकता है, ठीक है। कभी-कभी हो सकता है इनके अंदर भी गुस्सा बढ़ जाए, कभी-कभी ऐसा हो सकता है आपके अंदर भी गुस्सा बढ़ जाए। तो जब गुस्सा बढ़ेगा, ठीक है, जब गुस्सा बढ़ेगा तो ये पर्सन जो है हो सकता है कि कुछ दिन का ब्रेक ले लें, आप भी कुछ दिन का ब्रेक ले लो, लेकिन इस ब्रेक के बाद आप दोनों की रिश्ते में बहुत ज़्यादा सुधार होगी। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन है उनका Aries, Leo, Sagittarius zodiac sign हो सकता है। गुस्सा होगा तो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होगा, नहीं तो बिल्कुल शांत रहने वाले पर्सन हो सकते हैं।
ठीक है। अगर प्रोफेशन की बात की जाए, आर्टिस्ट हो सकते हैं, एक्टर हो सकते हैं, म्यूजिशियन हो सकते हैं। उसके बाद मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन मॉडल हो सकते हैं, परफॉर्मर हो सकते हैं, टीचर भी हो सकते हैं ये पर्सन, मे बी ये पर्सन एक डांसर हो सकते हैं, ठीक है, डायरेक्टर हो सकते हैं, क्रिएटिव डायरेक्टर, ठीक है, इलस्ट्रेटर हो सकते हैं। तो ये सब मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और इनको लाइक एनिमल्स पसंद होंगे। मुझे ऐसा लग रहा है कि इस पर्सन के पास गिनी पिग हो सकता है, ठीक है, इनके पास होगा। उसके बाद यहाँ पे है टेन ऑफ पेंटिकल्स। सारे ही कार्ड बहुत ब्यूटीफुल है। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि मेरे ट्रू लव स्टोरी वाले पार्टनर कौन होंगे, तो इतना आप जान लीजिए कि इस पर्सन से आपकी शादी होगी, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि डायरेक्टली मैट्रिमोनियल साइट पे, शादी डॉट कॉम पे इस पर्सन से आप मिले, शादी के पर्पज़ से ही मिले, ठीक है, आप दोनों के बीच में एक ट्रू लव हो जाए, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है कि बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल कनेक्शन आप दोनों के बीच में होगा। मुझे यहाँ पे ऐसा भी लग रहा है कि आपके जो पर्सन है वो, अ, शायद वेजिटेरियन भी हो सकते हैं, हो सकता है, यहाँ पे चांसेस मुझे दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ क्लियर है, ये एक बहुत steady and flourishing love life आपका हो सकता है। दूसरी बात यहाँ पे ये भी दिखाई दे रही है कि ये एक कंप्लीट फैमिली में रहते होंगे, एक बड़े फैमिली में रहते होंगे, ठीक है। इनका खुद का फैमिली ही बहुत बड़ा होगा, ठीक है। हो सकता है ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर भी रहते हैं उनके साथ, और घर बहुत बड़ा हो सकता है, बंगलो लग्जरियस हो सकता है इस पर्सन का घर। और सारे लोग इनके घर में मुझे बहुत ही ज़्यादा मॉडर्न दिखाई दे रहे हैं, बहुत ही मॉडर्न हो सकते हैं सभी लोग। ये एनर्जी भी दिखाई पड़ रही है। सभी लोग हो सकता है वेस्टर्न कल्चर से बहुत ही ज़्यादा, अ, प्रभावित हो सकते हैं, ओके। तो ये वो इंसान होंगे जो कि फैमिली की बात आएगी तो बहुत ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं, ठीक है, और अपने फैमिली के लिए कुछ भी कर जाने वाले, गुजर जाने वाले ये इंसान हो सकते हैं, मतलब अपने वेल विशर के लिए कुछ भी करने वाले हो सकते हैं। तो ये पर्सन आपके लिए भी बहुत कुछ करेंगे। सबसे पहली बात, चाहे ये पर्सन कितना ही इंपॉर्टेंस क्यों ना दे फैमिली को, आपका भी एक अलग इंपॉर्टेंस बनेगा, और अलग इंपॉर्टेंस होने की वजह से ये आपको अपने फैमिली से भी मिलाएंगे, आपका भी एक वैसा ही प्लेस होगा जैसा कि फैमिली मेम्बर्स का है, ठीक है। फर्स्ट यहाँ पे कार्ड है एंड then यहाँ पे सेकंड वन। मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों के बीच में शुरुआत में काफ़ी सारे बाउंड्रीज होंगे, ठीक है, और ये बाउंड्रीज होना ज़रूरी होगा। देखिए बात यहाँ पे यह है कि जब भी आप अपने इस रिश्ते की शुरुआत करेंगे, ऐसा नहीं है कि एकदम बिल्कुल इस पर्सन के ऊपर एकदम निछावर हो जाना है, तुरंत सब कुछ अपना एकदम एफर्ट, सारा एफर्ट लगा देना है। अपने तरफ से भी एफर्ट लगाना है और सामने से भी आपको एफर्ट देखना है, तभी आपका रिश्ता जो है बैलेंस में चलेगा, ठीक है। आपका हमेशा ऐसा रहा है ना पास्ट लाइफ में, अ, पास्ट लाइफ आप जो रिलेशनशिप रहे हैं, पास्ट टाइम में भी जो रिलेशन में रहे, आपका ये रहा है कि आप अपना पूरा एफर्ट लगा देते हैं, ठीक है। कोई हाई लो है आ रहा है आपके रिश्ते में तो ही आप एफर्ट लगा रहे हैं, और आपकी गलती नहीं है तो भी आप, आप ही एफर्ट लगा रहे हैं, तो ये आपकी गलती हो जाती है। तो यहाँ पे ये पहले से ही समझा दिया जा रहा है कि अगर आगे आने वाले टाइम में किसी भी रिलेशनशिप में अगर आप आ रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे आप पहली बात ये जान लीजिए कि रिश्ते में जो आएंगे ना, जो आपके ट्रू पार्टनर होंगे, वो खुद बहुत अच्छे इंसान होंगे, वो खुद बहुत ही ज़्यादा सपोर्टिव होंगे, आपके हाई लोज में हमेशा साथ होंगे, ठीक है।
लेकिन फिर भी आपको ये गाइड कर दिया जा रहा है कि पहले एक अच्छा सा ब्यूटीफुल बाउंड्रीज क्रिएट करके रखिएगा, धीरे धीरे आप दोनों के बीच में ये बाउंड्रीज ख़त्म होगा और आप दोनों का बाउंडलेस लव बनता चला जाएगा। बहुत एक्सप्लोरिंग लव आप दोनों का हो सकता है। उसके बाद जस्टिस की एनर्जी है। मुझे सबसे पहले ऐसा लग रहा है कि इस पर्सन के साथ या आपके साथ बहुत ही ज़्यादा अगर जाती हुई है, कुछ बुरा हुआ है, तो ये पर्सन उस चीज़ से पहले फ्री हो जाएंगे। आपको भी हो सकता है उस चीज़ से फ्री कराएं। तो सबसे पहले यहाँ पे यही चीज़ कहा जा रहा है, इस कार्ड के थ्रू ये क्लैरिफाई किया जा रहा है कि आप एक बहुत फेयर लव, एक ऑनेस्ट लव, एक डिजर्विंग लव जो है चाहते हो या डिज़र्व करते हो अपने लाइफ में। एक ऐसा प्यार जिसमें इक्वालिटी हो, एक ऐसा प्यार जिसमें आप हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं तो वो इंसान भी हंड्रेड परसेंट दे। तो ऐसा ही कोई प्यार आपको मिलने वाला है। आप खुद ही कार्ड को देख सकते हैं और मैं आपको एनालाइज करके बताती हूँ ये क्या है। सबसे पहली बात, आगे आने वाले इलेवन डेज के अंदर ये मिल सकते हैं। ग्यारह तारीख को इस पर्सन का बर्थडे पड़ता हो या फिर इलेवन इलेवन लेकर इस एनर्जी को क्लेम कीजिए। तो यहाँ पे बात यह है कि आपके जो पर्सन है ये ऐसे इंसान है जो कि जज, लॉयर, ये सब भी हो सकता है इनका प्रोफेशन, लॉ के फील्ड से हो सकते हैं या लॉ के स्टूडेंट हो सकते हैं। यहाँ पे ये पर्सन कभी भी आपसे बेईमानी नहीं करेंगे। अब देखिए, ट्रू लव स्टोरी वाले जो पार्टनर है वो बेईमानी कर लिए तो ट्रू लव स्टोरी हुआ ही कहाँ। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये ट्रू लव स्टोरी वाले जो पार्टनर होंगे, यूनिक पार्टनर, ये कभी भी आपके साथ बेईमानी नहीं करेंगे। साथ साथ आपके साथ जो बुरा हुआ है उसमें ये पर्सन आपको हक दिलाएंगे। कुछ आपके साथ बुरा हुआ हो, ठीक है, आपके लिए हो सकता है केस लड़ ले या फिर जो भी आपको जस्टिस दिलाने में हेल्प करेंगे। अगर इनका प्रोफेशन नहीं भी है तो भी ये पर्सन आपको हमेशा गाइडेड रखेंगे, प्रोटेक्टेड रखेंगे, आपके बारे में हमेशा सोचा करेंगे। हिली एरियाज़ के हो सकते हैं, माउंटेनियस एरियाज़ के हो सकते हैं, ठीक है। आपकी जो भी लोनलीनेस है वो ख़त्म हो जाएगी इनके आने के बाद। आपके अंदर जितने भी गिल्ट है वो ख़त्म हो जाएंगे इनके आने के बाद। ऐसा हो सकता है कि आप अभी अफसोस में रहते हैं, किसी को लेकर अफसोस में रहते होंगे कि शायद मैंने गलत स्टेप ले लिया इसलिए वो मुझसे दूर हो गए। आपकी कोई गलती नहीं है, ठीक है। अगर पास्ट का कुछ भी रिश्ता आपका ख़राब हुआ, ये ख़त्म हुआ, ये इसलिए हुआ क्योंकि आप डिज़र्व करते हैं एक ट्रू लव, और वो ट्रू लव आपको आगे आने वाले टाइम में मिलेगा। दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये है कि जो इंसान आपके लाइफ में आएंगे वो आपके लाइफ में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे आपकी लाइफ को चेंज करने में। दूसरा पॉइंट, ये पर्सन आपसे प्यार तो करेंगे, ट्रू लव तो करेंगे, लेकिन किस तरह का प्यार होगा, तो ये एक अनकंडीशनल लव होगा, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखिएगा। और देखते हैं ट्रू लव वाले पार्टनर कैसे हैं। ओ my god, three of swords की एनर्जी है। इस जर्नी में मुझे यहाँ पे थोड़ा सा डीप इश्यूज भी दिखाई दे रहा है। सबसे पहले आप ये बात जानिए कि आपके पर्सन, ठीक है, इस पर्सन के साथ भी धोखा हुआ है, ऐसा नहीं कि आपके साथ ही सिर्फ धोखा हुआ है, ठीक है। हो सकता है कि इस पर्सन के साथ भी धोखा हुआ हो, तो ये तो पास्ट की एनर्जी है। लेकिन अब यहाँ पे एक और पॉइंट निकल के आया।
वो पॉइंट ये है कि शायद आप जिसके साथ अभी रिलेशनशिप में हैं और जिसने आपके साथ धोखा किया, ठीक है, जिसने आपके साथ लव ट्रायंगल क्रिएट किया, शायद वो भी आपके ट्रू लव पार्टनर बनकर आएंगे आगे आने वाले टाइम में। अब आप सोचेंगे जिसने इतना धोखा किया वो कैसे हो सकता है, पर होगा। यहाँ पे ये मैसेज है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। हो सकता है जिसने आपके साथ बहुत ज़्यादा आपको परेशान किया, हो सकता है आप अभी भी उस पर्सन से बहुत प्यार करते हैं, हो सकता है उनको ही नज़र में रख के इस रीडिंग को देख रहे हैं और आप ये जानना चाहते हैं कि क्या वो इंसान वापस आएंगे, क्या वो इंसान मुझसे प्यार करेंगे या नहीं करेंगे, या फिर मुझे छोड़ देंगे। तो डोंट वरी, घबराने की ज़रूरत नहीं है। या फिर थर्टी परसेंट लोगों के लिए या फिर थर्टी परसेंट चांसेस हैं कि वो पर्सन आपके लाइफ में वापस से जल्दी ही आएंगे। तीन वीक के अंदर या तीन दिन के अंदर कॉल मैसेजेस आ सकता है, ठीक है। और तीन महीने के अंदर आप दोनों के रिश्ते में बहुत ही ज़्यादा सुधार होगी। तो यहाँ पे मुझे सेवेंटी परसेंट लोगों के लिए चांसेस दिखाई दे रहे हैं कि कोई न्यू पर्सन होंगे एंड थर्टी परसेंट लोगों के लिए चांसेस है, ठीक है। थर्टी परसेंट लोगों के लिए चांसेस है कि आपके ये करंट पर्सन है जिसने जाने अनजाने में नोइंगली अननोइंगली आपके साथ धोखा किया, थर्ड पार्टी क्रिएट किया, किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो गए, लेकिन अब इस पर्सन को बहुत ही ज़्यादा अफसोस है, अपनी गलतियों को फील कर पा रहे हैं, एहसास कर पा रहे हैं और इसी वजह से मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि वो पर्सन हो सकता है, आपके करंट पर्सन हो सकते हैं जिसने आपको टाइम नहीं दिया, आपकी आपकी वैल्यू नहीं की, कदर नहीं की। अब आप इस पर्सन से दूर हो तो दूरी की वजह से ये पर्सन आपके फीलिंग को, आपके दूरियों को समझ पा रहे हैं, आपके प्यार को फील कर पा रहे हैं कि आप कितने अच्छे थे, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर है कि आपके करंट पर्सन हो सकते हैं। अब देखिए कुछ लोग न्यू रिलेशनशिप में आएंगे तो आप ये जानना चाहते हैं कि मैं तो न्यू रिलेशनशिप में आ जाऊंगी या आ जाऊंगा, ठीक है, लेकिन क्या इन फ्यूचर कुछ प्रॉब्लम होगा? तो यस, इन फ्यूचर थोड़ा बहुत प्रॉब्लम ज़रूर होगा, क्योंकि यहाँ पे थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। अब इतने आसानी से या इतने ईजिली आपको सच्चा प्यार नहीं मिलेगा, ऐसा यहाँ पे यूनिवर्स कह रहे हैं, क्योंकि सच्चा प्यार आपको मिलेगा, इक्वालिटी होगी, ठीक है, लेकिन किसी कारण की वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग कोई क्रिएट कर सकता है। कोई थर्ड पर्सन आपके लिए बहुत, आपके रिश्ते के लिए, आपके लव स्टोरी के लिए, आपके लिए ट्रू लव स्टोरी के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि ये किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो जाएंगे, ठीक है, जो न्यू पर्सन होंगे वो अट्रैक्ट नहीं होंगे, लेकिन इनकी फैमिली हो गई या आपकी फैमिली या आपके दोस्त, इनके दोस्त भड़काने की कोशिश करेंगे, जिसकी वजह से इनका माइंडसेट या आपका माइंडसेट चेंज होगा। आपको ऐसा लगेगा कि ये तो बहुत धोखेबाज है, आपके सिबलिंग्स या फिर कोई ना कोई भड़काने की कोशिश कर सकता है, लेकिन आपको अपने ट्रू लव पे बिल्कुल भरोसा रखना है कि हाँ ये मुझसे प्यार करते हैं। कुछ भी अगर आपके मन में कन्फ्यूजन हो, टेंशन हो, तो डायरेक्टली आप अपने ट्रू लव से पूछिएगा कि क्या ऐसा है या ऐसा नहीं है, क्योंकि भड़काने वाले लोग तो बहुत बुरे तरीके से आपको भड़का सकते हैं, जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में हार्ट ब्रेक जैसा सिचुएशन हो सकता है, ठीक है, एक दूसरे से सेपरेट हो सकते हो। इसलिए दूसरों को ज़्यादा वैल्यू मत दीजिएगा, दूसरों के बातों पे ज़्यादा वैल्यू मत दीजिएगा, अपने लव स्टोरी पे ध्यान दीजिएगा, अपने पर्सन पे ध्यान दीजिएगा कि वो क्या बोलते हैं, आपको लेकर क्या सोचते हैं।
आप दोनों सबसे पहली बात एक परफेक्ट कपल दिखाई दे रहे हो, ठीक है। आप दोनों साथ साथ बहुत परफेक्ट लगेंगे। आपके पर्सन आपके साथ रह के कंप्लीट भी फील करेंगे और वो कहना भी चाहेंगे आपको कि मैं तुम्हारे साथ बहुत परफेक्ट फील करता हूँ, और सेम आपको भी फील होगी, वाइस वर्सा की एनर्जी है। उसके बाद यहाँ पे ये वो इंसान है जिसको आपने अभी मैनिफेस्ट किया हो या फिर अभी मांगा हो या फिर अभी सोचा हो, ये वो इंसान हो सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये चीज़ तो क्लियर हो गया कि आप सभी लोगों को ध्यान रखना है कि third party situation, family, specially family की तरफ से ये थर्ड पार्टी आते हुए दिखाई दे रहा है। फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, हो सकता है कि फ्रेंड्स भी भड़काने की कोशिश करें क्योंकि आपका ब्यूटीफुल लव स्टोरी होगा। थर्ड पर्सन जो भी होंगे वो समझ जाएंगे कि ये ट्रू लव स्टोरी है। तो कोई किसी का ट्रू लव स्टोरी क्यों देखना चाहेगा जब उसके पास खुद ही नहीं है। तो भड़काने की कोशिश कुछ लोग कर सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। देखिए यहाँ पे आप दोनों के बीच में कैसी बाउंडिंग होगी। तो सबसे पहले यहाँ पे ये चीज़ है कि ये पर्सन आपके टीचर हो सकते हैं, ठीक है, आपके प्रोफेसर हो सकते हैं या फिर आपके स्पिरिचुअल टीचर हो सकते हैं। ये वो इंसान है जो कि आपके लाइफ में हर दिन प्रतिदिन कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट शेयर किया, किया करेंगे, ठीक है। कोई भी ऐसी चीज़ जो आप हार मान रहे हो, जो नहीं कर रहे हो, ठीक है, चीज़ों को लेट गो कर रहे हो, उसमें ये पर्सन आपका हाथ पकड़ेंगे, सपोर्ट करेंगे, ठीक है, आपकी हिम्मत को बढ़ाएंगे और वो आपको सपोर्ट करेंगे कि आप अपने लाइफ में आगे बढ़ पाएँ, आप गिव अप ना करें। उसके बाद यहाँ पे आपके लाइफ में ये इसलिए आ रहे हैं क्योंकि आपको बहुत ही ज़्यादा अवेकन करेंगे, यूनिवर्स के साथ कनेक्ट करेंगे, ठीक है। आपको ऐसा फील होगा कि अब मेरी ज़िंदगी में सब कुछ है, ठीक है। और क्या कुछ होगा इस पर्सन की तरफ से, तो ये पर्सन आपको बहुत प्रोटेक्ट भी करेंगे और प्यार भी करेंगे। तो ये मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आप अपने जेंडर के अकॉर्डिंग कीजिएगा, ठीक है। ये सभी के लिए रीडिंग है, मेल हो फीमेल हो, L G B T Q community, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप इस पर्सन के साथ कैसे आगे बढ़ोगे, तो आप इस पर्सन के साथ बहुत ग्रेसफुली, बहुत ग्रेटफुली या बहुत थैंकफुली लाइफ में आगे बढ़ने वाले हैं। ये पर्सन के मन में आपको लेकर बहुत ज़्यादा दया होगा, प्यार होगा, जैसे एक बच्चा हो। ये पर्सन हमेशा कुछ ना कुछ आपको, अ, गिफ्ट दिया करेंगे बहुत अच्छे से, प्यार से। और ये पर्सन जैसे कि एक वेव की तरह आपके लाइफ में आ रहे हैं, एक वेव ही हो, ठीक है। कैसा वेव? इंस्पिरेशन का। इनकी वजह से आप बहुत इंस्पायर रहेंगे, मोटिवेटेड रहेंगे, आप लोगों को बताएंगे, ठीक है, कोई ऐसा इंसान है मेरे लाइफ में जो कि मुझे बहुत प्यार करता है, लेकिन ये काम आपको नहीं करना है, क्योंकि जितना आप अपने पर्सनल लाइफ को शेयर करेंगे, लोगों के बीच में बताएंगे कि ऐसा है वैसा है लव मेरा, उतने ही ज़्यादा लोग जलेंगे, ठीक है। आपसे अच्छा नहीं फील करेंगे कि आपको बहुत अच्छे लव स्टोरी में हो तो बहुत अच्छी बात है, बहुत ग्रेटफुल वो लोग नहीं फील करेंगे, ठीक है। वो लोग आपके लव स्टोरी से जेलस फील करेंगे। इसलिए आपको अपने लव स्टोरी को सेव करके प्रोटेक्ट करके रखना है, बचा, यहाँ पे बचा के रखने की ज़रूरत है, सभी को बताते मत रहिए, ठीक है। जिस दिन आपकी शादी होगी उस दिन लोगों को खुद ही पता चल जाएगा कि आपने अपने ट्रू लव स्टोरी को पा लिया है। तो यहाँ पे इसलिए मैंने आपको बताया क्योंकि ट्री ऑफ सोर्स की एनर्जी है, जितना आप लोगों के बीच में पब्लिक करोगे अपने रिलेशनशिप को, उतना ज़्यादा लोगों की बुरी नज़र लगेगी, निगेटिव नज़र लगेगी। और ऐसा पास्ट आपके रिलेशनशिप में भी हुआ है, आपने एक्सपीरियंस किया होगा कि आपने किसी को बताया, ठीक है, आपने किसी को बताया और फिर आपका रिश्ता और डल हो गया और जो है, अ, हील होने की जगह डाउनफॉल हो गया, ठीक है, और अप्स एंड डाउन्स आने लगे। तो ऐसा आपको फील हुआ होगा, इसलिए आपको वहीं से एक गाइडेंस ले लेना चाहिए और ये जान लेना चाहिए कि मुझे अपने लव स्टोरी के बारे में, एक ट्रू लव के बारे में और जो मेरे पार्टनर है, ट्रू पार्टनर, उनके साथ जो प्लानिंग है वो मैं किसी के साथ शेयर ना करूँ, ठीक है, हमारे बीच का प्लानिंग हमारे बीच ही रहे। तो यहाँ पर डिवाइन हीलिंग की एनर्जी है, तो ये पर्सन आपको डिवाइनली हील करने वाले हैं, डिवाइनली गाइडेड करके रखेंगे, ठीक है। ये पर्सन आपके, अ, जो भी रिस्पेक्ट है उसकी रिस्पेक्ट करेंगे, आपकी सेंसिटिविटी, आपकी इमोशंस की, आपकी फीलिंग की, आपकी थॉट की रिस्पेक्ट करेंगे। ये पर्सन वो होंगे जो कि आपको अच्छे से ट्रीट करेंगे, आपको ये फिर प्रिंसेस ट्रीटमेंट या प्रिंसेस ट्रीटमेंट के साथ साथ प्रिंस वाला ट्रीटमेंट, एक किंग एंड क्वीन वाला ट्रीटमेंट आपको मिलेगा, ठीक है। और ये पर्सन के साथ आप हमेशा रिचार्ज रहोगे, हमेशा एक्टिव रहोगे, क्योंकि ये पर्सन आपके लाइफ में एक लाइट बनकर आएंगे जो आपके लाइफ के सारे डार्कनेस को ख़त्म करेंगे। एक दूसरे के लिए आप दोनों सपोर्ट रहोगे। तो देखते हैं कि जब ये पर्सन आपके लाइफ में आएंगे आपको क्या-क्या मिलेगा, ठीक है, क्या फ्रूटफुल रिजल्ट होगा, क्या ट्रांसफॉर्मेशन होगा, ठीक है। ओके, तो सबसे पहले है यहाँ पे गुड थिंग्स होंगे, आप अपने लाइफ में एकदम बिल्कुल सही पाथ पे रहोगे और सन गॉड का जो ब्लेसिंग है आप दोनों के ऊपर रहेगा। आप कोशिश कीजिएगा कि साथ में सनसेट देखें, सनराइज देखें, ठीक है। जैसे कि ये पर्सन जब आपको मिल रहे हैं, जैसे कि आप लॉटरी जीत लिए हो, कोई ऐसा ब्यूटीफुल सा पर्सन आपकी लाइफ में आएगा, बहुत अच्छे हो सकते हैं। उसके साथ साथ जैसे ट्रेजर हो, कोई ट्रेजर जैसा आपके हाथ लग गया हो, ठीक है, कोई खजाना आपके हाथ लग गया हो, ऐसा आपको फील होगा इस पर्सन के साथ, इतने अच्छे होंगे, ठीक है। और ये पर्सन जैसे कि mister princess and like miss princess जो है नॉकिंग कर रही है, ठीक है, तो यहाँ पे नॉक कर रहे हैं आपके लाइफ में वो आने के लिए, मतलब बहुत ही जल्दी ये पर्सन आपके लाइफ में इंटर करेंगे। आप दोनों का हेल्थ भी बहुत अच्छा होगा, अबंडेंस होगा, वेल्थ होगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं अब आपको बताऊंगी कि जब ये पर्सन नॉक कर रहे हैं आपकी लाइफ में आके, ठीक है, मिस्टर प्रिंस और मिसेस प्रिंस, मिस प्रिंस, तो देखते हैं कि कब तक आएंगे ये पर्सन आपके लाइफ में। तो सबसे पहले जुलाई अगस्त के टाइम में ये पर्सन आपके लाइफ में आएंगे। स्प्रिंग सीजन में भी ये पर्सन आ सकते हैं। ट्वेंटी अगस्त तक ये पर्सन आपके लाइफ में होंगे। उसके बाद यहाँ पे है आपका जून के टाइम में ये पर्सन आपको मिले हैं, वही पर्सन आपसे ट्रू लव करते हैं। हो सकता है कि वो आप अपने फीलिंग को एक्सप्रेस ना कर पाते हो, लेकिन करते ज़रूर हैं प्यार। फरवरी के टाइम में ये पर्सन आपके लाइफ में आ सकते हैं। उसके बाद ये पर्सन आपके लाइफ में आएंगे मुझे ऐसा लग रहा है नेक्स्ट ईयर फरवरी में आ सकते हैं या इस ईयर फरवरी में मिले हैं, ठीक है। कमिंग वेडनेसडे हो सकता है और स्प्रिंग सीजन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मुझे यहाँ पे इंपॉर्टेंट दिखाई दे रहा है। तो जून या फरवरी में मिले होंगे या फिर जुलाई में ही मिले हो या फिर अगस्त के टाइम में आपको मिले और आगे आने वाले कमिंग वेडनेसडे को ये पर्सन आपको मिल सकते हैं। देखते हैं इस पर्सन के कौन सी कंट्री है, ठीक है। सबसे पहला यहाँ पे जो कंट्री है वो न्यूजीलैंड है। न्यूजीलैंड के ये पर्सन हो सकते हैं, साउथ कोरिया के भी हो सकते हैं एंड यहाँ पे बुल्गारिया है। आप सभी लोग पॉजिटिव रहेंगे तो बहुत अच्छी बात होगी आप सभी लोगों के लिए, परफेक्ट मैसेज आएगा। लाइक एंड सब्सक्राइब करके अलाइन हो जाइए, फैमिली मेंबर बन जाइए और personal reading के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो किया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Gmail एंड इंस्टा आईडी का जेन्युइन लिंक मिल जाएगा। किसी भी टॉपिक पे रीडिंग ले सकते हैं, दुनिया के किसी भी कोने में है तो भी रीडिंग ले सकते हैं। तो यहाँ पे थाईलैंड है आपका, देन ये पर्सन पाकिस्तान के भी हो सकते हैं, आप खुद हो सकते हो। देन यहाँ पे आपका है मालदीव्स, ठीक है। मालदीव्स के बाद यहाँ पे आपके जो पर्सन है वो ऑस्ट्रेलिया के भी हो सकते हैं और देखते हैं कि ये पर्सन कहाँ से होंगे। मे बी ये पर्सन स्विट्ज़रलैंड के भी हो सकते हैं, स्पेन के भी हो सकते हैं, नॉर्वे के हो सकते हैं, ठीक है, जर्मनी के भी होने के चांसेस हैं। यहाँ से थ्री लास्ट और देखेंगे तो सबसे पहले है यहाँ पे Brunei, China and last one is, मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि ये जो पर्सन है लक्जमबर्ग के भी हो सकते हैं, ठीक है। ये सारे कंट्रीज़ यहाँ पे दिखाई दिए, कुछ और भी कंट्रीज़ मैं आपको बताऊंगी। तो आप सभी लोगों को रहना है बिल्कुल positive. So please God give me accurate message, give me accurate country जहाँ पे इनके पर्सन रहते हो, बसे हुए हो, काम करते हो, वर्क करते हो। सबसे पहले है सऊदी अरेबिया, देन यहाँ पे आपका हो सकता है Bahrain, Belarus and four last देखेंगे वो है आपका। तो यहाँ पे आपके पर्सन कैनेडियन हो सकते हैं, कनाडा के हो सकते हैं, आप खुद भी हो सकते हो। देन यहाँ पे आपका आयरलैंड है, यूनाइटेड किंगडम है and last one is this one, Italy के हो सकते हैं। तो ये सारे कंट्रीज आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसा हो सकता है कि सच्चा प्यार आपको इतना अच्छा लाइफ दे, इतना अच्छा लाइफ कि इस पर्सन के साथ आप इन सारे प्लेसेस पे बस जाएं, ठीक है, जहाँ पे सिर्फ आप हो, कोई थर्ड पार्टी ना हो, कोई प्रॉब्लम ना हो। मैं प्रे भी करती हूँ कि आप सभी लोगों को ट्रू लव ज़रूर मिले, ठीक है। सबसे पहले अगर नेम इनिशियल देखा जाए तो इनका नेम इनिशियल के हो सकता है, आर भी हो सकता है, Z, please God give me accurate message, M, then यहाँ पे है एस, थ्री लास्ट देखेंगे वो है आपका सी, देन डी हो सकता है, देन एन हो सकता है। First name, second name, third name ध्यान ज़रूर रखिएगा, ठीक है। और उसके बाद मैं आपको बता देती हूँ कि स्टेट क्या है। स्टेट है इस पर्सन का सबसे पहले मध्य प्रदेश, ठीक है।
जम्मू एंड कश्मीर के भी हो सकते हैं एंड ये पर्सन जो है लद्दाख के हो सकते हैं, आंध्र प्रदेश के भी होने के चांसेस हैं। ऑल राइट, और कहाँ से हो सकते हैं गॉड? गोवा, गुजरात, फोर लास्ट है यहाँ पे आपका Puducherry, Karnataka and Kerala, last one is Jharkhand. ठीक है, झारखंड, आसाम, इस तरह के प्लेसेस से मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ पे देखते हैं कि आपकी ये जो पर्सन है ये आपको क्या लव लेटर देना चाहते हैं, इस पर्सन की अनकही बातें क्या है। ठीक है, आपके करंट पर्सन भी हो सकते हैं और न्यू पर्सन भी हो सकते हैं। तो सबसे पहले ये कहना चाहते हैं कि जब भी आप दोनों रिश्ते में रहेंगे ना, आप दोनों को एक दूसरे के सिचुएशन को, एक दूसरे की कंडीशन को समझना होगा। ठीक है, सो यहाँ पे आपके करंट पर्सन भी आपको ये कहना चाहते हैं प्लीज़ अंडरस्टैंड माई सिचुएशन, अगर आप दोनों के बीच में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा है तो। उसके बाद यहाँ पे आपके पर्सन आप पे बहुत प्राउड फील करेंगे, इसलिए वो कहना चाहते हैं you make the world so beautiful, I love being with you. तुमने मेरे लाइफ को बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बनाया है, इसलिए मैं तुम्हारे साथ रहना चूज़ करूँगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि आप दोनों के बीच में कभी कोई झगड़ा होगा, ठीक है, तो आपके पर्सन गुस्से में ये कह सकते हैं I have adjust in my life without you. Current person ऐसा हो सकता है आपको कह रहे हो, लेकिन उसके साथ साथ ये कहना चाहते हैं कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, I hide my tear under my smile. ठीक है, मैं इतना ज़्यादा स्माइल करता हूँ इसलिए तुम्हें पता नहीं चलता, ठीक है, लेकिन मेरा साइलेंस ही मुझे बहुत ज़्यादा मारता है। ठीक है, इस तरह से ये पर्सन कहना चाहते हैं। या फिर कभी आप चुप रहते हो तो इनको बिल्कुल वो चीज़ बर्दाश्त नहीं हो सकता। ठीक है, तो ये फ्यूचर जो पर्सन होंगे, ठीक है, ट्रू लव होंगे, उनके तरफ से मैसेजेस हैं। देखते हैं ये जो पर्सन है लुक्स वाइज कैसे है। लुक्स की अगर बात की जाए तो फुल लिप्स हो सकता है, ठीक है। उसके बाद ये बड़े ही जेंटल इंसान हो सकते हैं और नेचर लुक्स दोनों ही हैं, तो हेजल आईज, गुड लुकिंग होंगे आपके पर्सन एंड इस पर्सन का नोज स्मॉल होगा, रेड हेयर हो सकता है एंड देन है यहाँ पे आपका क्रुक्ड लिप्स, बहुत ही लंबे गोरे हो सकते हैं, ठीक है, दिस वन एंड प्लम्प। उसके बाद है curve lips and last one is बहुत ज़्यादा ओपन माइंडेड होंगे, ठीक है, खुली किताब की तरह आपके लिए होंगे, बहुत लाइट पर्सन होंगे, सब कुछ लाइटली लेने वाले हैं और आई फुल, मतलब ये जो पर्सन है इतने ज़्यादा खूबसूरत, इतने ज़्यादा हैंडसम डांसिंग हो सकते हैं या इतनी ज़्यादा खूबसूरत हो सकती है कि आपकी नज़र इस पर्सन से नहीं हटेगी। ये पर्सन को देखते रहोगे, देखते रहोगे और देखते ही रहोगे। अब यहाँ पे देखते हैं कि क्या लव सॉन्ग आपको ये डेडिकेट कर रहे हैं। सो, अपनी positivity भेजिए, जल्दी से लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, आप सभी लोग अलाइन हो जाइए, ठीक है। इस तरह से क्या होगा कि आप लोग जो है कनेक्टेड रहेंगे फ्यूचर के ब्यूटीफुल रीडिंग के लिए। और personal reading के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो किया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जेन्युइन लिंक मिल जाएगा इंस्टा आईडी का, और Gmail पे आप डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। दुनिया के किसी भी कोने में है तो भी बुकिंग कर सकते हो। ओके, लव मी हार्डर, ठीक है, बाय ट्रिप्लो मैक्स। ये पहला सॉन्ग आपके पर्सन आपको डेडिकेट कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद है tear drops on my guitar by Taylor Swift, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पे the first time I ever saw your face by Robert, ठीक है। तो आपके जो पर्सन है ये जब भी आपको फर्स्ट टाइम देखेंगे, लव एट फर्स्ट साइट भी हो सकता है, आपको देखते ही रह जाएंगे। एंड यहाँ पे है let it go by Demi, ठीक है। तो आपके जो पर्सन है वो आपको बुरी चीज़ों से बचने के लिए लेट गो करने में बहुत हेल्प करेंगे, पास्ट की चीज़ों को भूलने में, रिकवर करने में बहुत हेल्प करेंगे। हर वक्त ये पर्सन आपके साथ होंगे। और मैं प्रे करती हूँ कि ये इंसान जैसे इंसान को आप चाहते हैं वैसे इंसान आपको ज़रूर मिले, वो इंसान आपको ज़रूर मिले जिसको आप चाह रहे हो। ओके, सो चलते बाय, टेक केयर, अपने ख्याल रखिएगा, अपने फैमिली का भी। हे पाइल टू, होप कि आप अपने इस बर्थ डेट को सेलेक्ट कर क्या है 16 से 31 के बीच में आपका बर्थडे आता होगा, या फिर आपने सेलेक्ट किया है इस ब्यूटीफुल फॉरगिवनेस कार्ड को। तो देखते हैं कि क्या आपके भाग्य में सच्चा प्यार लिखा है भी या नहीं, और अगर लिखा है तो कैसे है ये पर्सन, कैसी है इस पर्सन की पर्सनालिटी, कैसा है इस पर्सन का नेचर, ठीक है। सब कुछ यहाँ पे आपको पता चलेगा। जल्दी से पहले आप लोग लाइक एंड सब्सक्राइब करके फैमिली मेंबर बन जाइए, अलाइन हो जाइए, ताकि जो भी इंफॉर्मेशन आए वो आपके लिए आए और आपको परफेक्ट मैसेज मिले। लेकिन आप पर्सनलाइज रीडिंग चाहते हैं जिसमें आपको एकदम, ठीक है, 10,000% एक्यूरेट मैसेज मिलेगा, तो जल्दी से बुकिंग कर लीजिए मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू। स्क्रीन पे शो किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Gmail एंड इंस्टा आईडी का जेन्युइन लिंक मिल जाएगा, ठीक है। सो दुनिया के किसी भी कोने में है, आराम से आप लोग अपनी personal reading ले सकते हैं। किसी और के लिए आप, अगर आपको रीडिंग लेना है तो भी आप किसी और के लिए भी रीडिंग को ले सकते हैं, ठीक है। ऑल राइट, तो यहाँ पे मैं कार्ड्स ले रही हूँ, टैरो कार्ड्स, जिससे आपको क्लैरिफिकेशन मिलेगा कि आपके पर्सन का नेचर कैसा है। फिर मैं कुछ कार्ड्स यहाँ पे और भी लूँगी जिससे आपको ये पता चलेगा कि आप दोनों का जो शुरुआत है वो कैसा होगा, और उसके साथ साथ आपके लाइफ में ये पर्सन क्या इफेक्ट डालेंगे, क्या चेंजेस लेकर आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री सिक्स कार्ड लेंगे। सो, देखते हैं क्या चेंजेस होगा इनके आने की वजह से आपके लाइफ में। So please God give me accurate message, क्या चेंजेस होगा मेरे व्यूअर्स के लाइफ में। अगर ट्रू लव मिलता है तो कैसा चेंजेस होगा। Alright, okay, please God give me accurate message. First, देखिए सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देना चाहती हूँ कि आपके ये जो पर्सन है, ये इंसान, ठीक है, ये इंसान बड़े ही दयालु इंसान हो सकते हैं। मतलब इन्होंने तो शायद हो सकता है कि अपने दुश्मनों पे भी दया कर दी है। तो ये वाले इस पर्सन की पर्सनालिटी, ये वाला इस पर्सन का नेचर मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। अगर इनकी, अ, प्रोफेशन की बात की जाए, लाइफ की बात की जाए, तो अब यहाँ पे एक एक चीज़ मैं आपको क्लियर करके बताऊंगी क्या हो सकता है प्रोफेशन, ठीक है। तो इतना आप जान लीजिए कि आपके जो पर्सन है वो रूड नहीं होंगे, ठीक है, वो क्रूएल नहीं होंगे, ठीक है, वो बहुत ही ज़्यादा दयालु इंसान हो सकते हैं। अब किसको नहीं अच्छे दयालु पर्सन चाहिए, तो वही चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि कोई ऐसा इंसान आपकी लाइफ में आने वाला है, ठीक है, कोई ऐसा इंसान जो कि आपके ऊपर बहुत ही ज़्यादा ध्यान देगा, आपके हर एक एक्शन के ऊपर, आपके हर एक कहे हुए वर्ड के ऊपर। अगर आप दुखी हैं, परेशान हैं, अपसेट हैं, तो देखिए पास्ट टाइम के रिलेशनशिप में ऐसा लग रहा है कि अगर आप दुखी हो, परेशान हो, सामने वाले इंसान को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है, वो आपको वैसे हाल में छोड़ देता था। लेकिन ये इंसान ऐसा होगा या होगी जो कि आपको समझेगी, ठीक है, या समझेंगे, आपको प्रोटेक्ट करेंगे, आपको पैम्पर करेंगे, नर्चर करेंगे, ठीक है। मुझे यहाँ पे इस पर्सन का प्रोफेशन भी दिखाई दे रहा है। आपकी ये जो पर्सन है, अ, मुझे ऐसा लग रहा है कि एजुकेशन फील्ड के हो सकते हैं, जैसे टीचर हो सकते हैं, प्रोफेसर, रिसर्चर हो सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन राइटिंग करते होंगे, राइटिंग हो गया, ड्रामा हो गया, ठीक है, या फिर हो गया कि थिएटर करते हो, राइटर, डॉक्टर, काउंसलर, एडिटर, ठीक है, टीचर, अकाउंटेंट, ये सब मुझे इस पर्सन का प्रोफेशन दिखाई दे रहा है। आपकी ये जो पर्सन है ये आपके लाइफ के एक भी पल को, एक भी समय को, एक भी सेकंड को वेस्ट करने के लिए नहीं आ रहा है, ठीक है। पास्ट के जो भी इवेंट है, ये कहा जा रहा है आपके लिए गाइडेंस है। अगर आप अपने लाइफ में ट्रू लव चाहते हैं, जल्दी से जल्दी ट्रू लव को अट्रैक्ट करना चाहते हैं, तो सिंपली ये गाइडेंस है, stop focusing on your energy on past event. जो भी पास्ट इवेंट आपका रहा है, शायद उसमें आप इतने ज़्यादा स्टक है ना कि जो अभी आपको मिलने वाला है उसके ऊपर ध्यान ही नहीं है। तो जब आपको, अ, ध्यान आपका बढ़ाना पड़ेगा, आपको ध्यान लगाना पड़ेगा ट्रू लव स्टोरी की ओर, ठीक है, कि हाँ मेरे किस्मत में भी एक ट्रू लव स्टोरी लिखा है, एक ट्रू लव पार्टनर लिखे हैं। अगर ये इस चीज़ के ऊपर ध्यान आया, और बहुत ही अच्छी बात है जिस जिसने इस वीडियो को क्लिक किया है, इस रीडिंग को जो देख रहे हैं, आप लोग एकदम सही पाथ पे हैं और आप सभी को बहुत ही जल्दी एक ट्रू लव मिलने वाला है, क्योंकि कहीं ना कहीं हिम्मत करके आप अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं एक ट्रू लव स्टोरी के लिए। हो सकता है कि आप रेडी नहीं थे, ना शादी के लिए, ना ट्रू लव स्टोरी के लिए, ना ट्रू लव पार्टनर से मिलने के लिए, क्योंकि आपके मन में एक डर बैठा हुआ है कि फिर से समय बर्बाद होगा, फिर से सब कुछ बर्बाद होगा। पर ऐसा मुझे यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा। मुझे ऐसा लग रहा है कि पास्ट के इवेंट को छोड़ दीजिए और ध्यान दीजिए फ्यूचर पे। देन आप देखोगे ऐसा हो सकता है कि पास्ट में जो पर्सन रहे वो आप बहुत प्यार किए उससे, वो आपको बहुत अच्छे लगते हैं अभी भी, लेकिन फिर भी आपको मूव ऑन करना पड़ेगा, क्योंकि इस पर्सन से जो पास्ट के रहे उससे बहुत बेहतर पर्सन आपको इन फ्यूचर मिलेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे ये चीज़ बताया जा रहा है कि एक तो आपको खुद भी निकलना है, दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये भी हो सकता है कि ये पर्सन आपके लाइफ में तब आएंगे जब आप पास्ट की चीज़ों से बहुत ही ज़्यादा जूझ रहे होंगे, परेशान रहे होंगे, ठीक है। या फिर हो सकता है कि आप, हो सकता है कि कुछ समय आपका बर्बाद हुआ हो, टाइम बर्बाद हुआ हो, पैसे बर्बाद हुए, उस टाइम ये पर्सन आपके लाइफ में आएंगे, आपको गाइड करेंगे, समझाएंगे कि जो भी तुम्हारी लाइफ में पास्ट में हुआ उसे भूल जाओ। आपको उस चीज़ से रिकवर करने में, निकलने में हेल्प करेंगे, आपको रियलिटी में लाने में हेल्प करेंगे, आपके लाइफ में जो ड्रीम है उसको रियलिटी में क्रिएट करने में कोशिश करेंगे। आपके ड्रीम इनके ड्रीम तो होंगे ही होंगे, और ये पर्सन जो भी ड्रीम आपके देख रहे होगे, ठीक है, उसमें अपने आप को ऐड कर लेंगे और इनका जो भी ड्रीम होगा उसमें ये पर्सन आपको ऐड करेंगे, ठीक है।
तो इस कदर इस पर्सन के लिए आप इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे ये चीज़ दिखाई दे रहा है कि आपकी ये जो पर्सन है मुझे बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड पर्सन दिखाई दे रहा है, चाहे लव लाइफ के मामले में हो, चाहे प्रोफेशनल लाइफ के मामले में हो। ये पर्सन मुझे बहुत ही ज़्यादा लर्न, बहुत ज़्यादा सीखे हुए, बहुत इम्प्रोवाइज्ड कर चुके हैं अपने लाइफ को, ऐसी एनर्जी है। इसीलिए मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आप दोनों के बीच में एक डीप अंडरस्टैंडिंग हो सकता है। ये ऐसे इंसान है जिसको अपने साथ एक बहुत ब्यूटीफुल कनेक्शन फील होता है। ये वो इंसान है जिसको अपनी कंपनी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, जिसके वजह से इनके अगल-बगल भी लोग जो है इनको घेरे हुए रहते हैं। मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन एक स्टाइलिश हो सकते हैं, फैशन डिज़ाइनर हो सकते हैं, राइटर हो सकते हैं, जर्नलिस्ट हो सकते हैं, मे बी ये स्टैंड अप कॉमेडियन हो सकते हैं, ये पर्सन एक स्टोरी टेलर हो सकते हैं, एडिटर हो सकते हैं, मीडिया प्रोड्यूसर हो सकते हैं, या फिर मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो पर्सन है एक पब्लिक रिलेशन फील्ड से हो सकते हैं, एडवर्टीजमेंट वगैरह करते हो, ठीक है। तो ये सब जो है इनका प्रोफेशन हो सकता है। मे बी एथलीट, टीचर, ये सब भी हो सकते हैं, लाइफ कोच हो सकते हैं, वेलनेस कोच, मोटिवेशनल स्पीकर हो सकते हैं, ठीक है, गायनेकोलॉजिस्ट हो सकते हैं। ये सब मुझे यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा एनर्जी दिखाई दे रही है। तो सबसे पहली बात, क्या आप रेडी है ट्रांसफॉर्मेशन के लिए? क्या आप रेडी है रियलिटी को देखने के लिए? ठीक है, रियलिटी में एक्चुअली में आपके जो लाइफ में जॉय, हेल्थ, प्रॉस्पेरिटी सब अच्छी तरीके से लिखी हुई है, ठीक है। एक्चुअली में ये पर्सन सिर्फ लव लाइफ को चेंज नहीं करेंगे, जब ये पर्सन आपके लाइफ में आएंगे तो ये आपके हेल्थ पे भी अच्छा इफेक्ट डालेंगे, आपका हेल्थ भी अच्छा रहेगा, ठीक है। योगा इंस्टीट्यूट हो गया, कहीं ना कहीं ऐसे प्लेस पे भी मिल सकते हैं, जिम में मिल सकते हैं, या फिर आपको ये फोर्स करेंगे कि तुम अपने ऊपर ध्यान दो, अपने हेल्थ के ऊपर ध्यान दो, ऐसा होगा। तो कहा जा रहा है कि क्या आप रेडी हैं? क्योंकि जब आपके लाइफ में एक ट्रू लव आएगा, ट्रू पार्टनर आएगा, तो वो आपको आते साथ ही बहुत ही ज़्यादा ट्रांसफॉर्म करेगा। तो इस पर्सन की वजह से आपको क्या फील होने वाला है? कॉन्शियसनेस, ठीक है, आप एकदम ओपन हो जाएंगे, एकदम सीरियस हो जाएंगे और आप फील करेंगे इनके आने की वजह से एक सेल्फ ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। आप बहुत केयरफुली वर्ड को चूज़ करेंगे, आपके पर्सन भी बहुत केयरफुली वर्ड को चूज़ करके आपके सामने प्रस्तुत करेंगे, अच्छे से बातें करेंगे। ये पर्सन जो है बिना फॉल्ट के और बिना आपके ऊपर ब्लेम लगाए हुए, हो सकता है आप दोनों के बीच में कभी भी कुछ अप डाउन हो, लड़ाई झगड़े तो सबके बीच में होते हैं, हो सकता है आपके बीच में भी हो, लेकिन ये पर्सन जो है ना, कभी भी कुछ भी हुआ आप दोनों के बीच में तो कम्युनिकेट कर रहे हैं, लेकिन आपके ऊपर कोई ब्लेम नहीं लगाएंगे, ठीक है, कि तुमने ऐसा किया, तुमने वैसा किया, ऐसा कुछ नहीं होगा। ये जो पर्सन है ये बिना किसी फॉल्ट के और बिना किसी ब्लेम से जो है आपसे बातें करेंगे, बातों को क्लियर करेंगे और आपके साथ फिर से रिकॉन्सिलेशन कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ, एट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, मतलब आपके पर्सन का ज़ोडिएक साइन टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न हो सकता है। ये वो इंसान है जो कि अपने काम को लेकर, अपने प्रोफेशनल लाइफ को लेकर बहुत ही ज़्यादा डेडिकेटेड है, ठीक है। और यहाँ पे कहीं ना कहीं ये पर्सन आपके प्यार को लेकर, इस रिश्ते को लेकर भी बहुत डेडिकेटेड होंगे। फिलहाल ये पर्सन हो सकता है कि अभी खुद भी रेडी ना हो लव लाइफ को लेकर, ठीक है, हो सकता है खुद भी रेडी ना हो, लेकिन डिवाइन टाइम तो आ चुका है। तो डिवाइन टाइम आ चुका है तो आप लोग, हो सकता है कि सिचुएशन सही ना हो, आपका भी ना हो और हो सकता है उनका भी ना हो, हो सकता है आप भी रेडी नहीं है, वो भी रेडी नहीं है, लेकिन ये समय आ चुका है, डिवाइन टाइम जो किस्मत में आपका लिखा है मिलने का, वो डिवाइन टाइम आ चुका है, तो आप लोग मिलेंगे ही मिलेंगे, ये चीज़ है। तो आपके ये पर्सन मुझे एक actor, artist, illustrator, musician, model, performer, teacher, ये सब भी दिखाई पड़ रहा है, डांसर भी हो सकते हैं और पेंटर वगैरह भी हो सकते हैं, ठीक है। एट ऑफ पेंटिकल्स ये बता रही है कि इनके जैसा हार्ड वर्किंग पर्सन आपने अपने लाइफ में कभी नहीं देखा होगा। बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्किंग होंगे और इनको अकेले रहना बहुत पसंद होगा, अकेले टाइम स्पेंड करना बहुत पसंद होगा, ये सब भी यहाँ पे मुझे क्लियरली दिखाई दे रहा। उसके बाद यहाँ पे आपके जो पर्सन है ये हमेशा अपने लाइफ में कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ न्यू हॉबी फाइंड आउट करते रहते होंगे, उस पर वर्क करते होंगे। ये वो इंसान है जब आप फर्स्ट टाइम मिलेंगे तो अपने स्किल को डेवलप कर रहे होंगे, अपने टैलेंट को डेवलप कर रहे होंगे, ठीक है। उसके बाद इनका नेचर जो है वो बहुत अच्छा है, एकदम नेचुरल पर्सन है, कोई दिखावा नहीं, ठीक है। इनके अंदर हो सकता है बाय बर्थ ही बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड हो, ठीक है। इन्होंने मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत सारे, अ, मेहनत से चीज़ें कमाई हैं, इनके अंदर बहुत सारे एबिलिटीज़ हो सकते हैं और मुझे ऐसा लग रहा है कि करियर इनका अभी बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस कर रहा है। अपने करियर को ये पर्सन एंजॉय करते हैं, अपने वर्क को ये पर्सन एंजॉय करते हैं, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा मन से, लगन से ये पर्सन अपने काम को कर रहे हैं। उसी मन से, उसी लगन से ये पर्सन आपके ऊपर भी फोकस बनाए रखेंगे, प्यार करेंगे, क्योंकि इनका ये हो है कि मैं जो भी करूँगा या फिर जो भी मैं करूँगी वो मैं लगन के साथ ही करूँगी। तो यहाँ पे ये पर्सन डेफिनेटली आपके साथ रिलेशनशिप में आएंगे। प्रपोजल हो सकता है कि आपके तरफ से मिल जाए, आप ही इनको अपनी फीलिंग्स बता दो, ठीक है। तो फीलिंग अगर जब आप बताओगे तो ऐसा नहीं कि बहुत घमंड करने लगेंगे कि देखो ये मुझे प्रपोज की है, सबको जाके बोलने लगेंगे, ऐसा कुछ नहीं होगा। आपके जो पर्सन है वो बहुत ही ज़्यादा इस बात को लाइटली लेंगे, अच्छे से फील करेंगे, ठीक है। ऐसा हो सकता है शुरू में एकदम दिखा ना दे कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, ऐसा नहीं होगा। ये पर्सन बोलेंगे कि हाँ मुझे कुछ वक्त दो, ऐसा भी हो सकता है। तो देखिए अगर ट्रू लव स्टोरी आपकी क्रिएट होने वाली है, अ, सच्चा प्यार अगर आपको मिल रहा है, तो फर्स्ट टाइम अगर आप खुद ही जाके पहल कर दे तो उसमें क्या ही दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ लोग कर भी सकते हैं, ठीक है। तो आपके जो पर्सन है वो आपके आने की वजह से, आपके होने की वजह से बहुत प्राइड फील करेंगे, अपने वजह से भी, अपने काम के, अपने करियर और अपने नॉलेज की वजह से, अपने मेहनत की वजह से भी ये प्राउड फील करते हैं अपने ऊपर, ठीक है। ये पर्सन अपने करियर को ही सबसे ज़्यादा टॉप प्रायोरिटी पे रखते हैं। आप इस पर्सन से स्टडिंग के दौरान, ट्रेनिंग के दौरान, ठीक है, एजुकेशनल पर्पस के थ्रू मिल सकते हैं।
ठीक है, जहाँ पे आप इस पर्सन को अपने टैलेंट को दिखाओगे, ऐसे तो दिखाओगे सभी को, लेकिन जब आप देखोगे इनके टैलेंट को तो आप शॉक्ड रह जाएंगे। ये पर्सन एक इन्वेस्टर हो सकते हैं। उसके बाद मैं आपको बताना चाहती हूँ, क्राफ्ट्स, क्राफ्ट्स में आर्ट एंड क्राफ्ट हो गया, उसमें इनको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट हो सकता है। मुझे यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि पैसे की काफ़ी प्रॉब्लम रही होगी इस पर्सन को अपने लाइफ में, जिसके वजह से ये जो पर्सन है सेल्फ स्टडी बहुत ज़्यादा किया है। क्यों? क्योंकि इनको अपने लाइफ में कुछ हासिल करना था, ठीक है, इनको अपने लाइफ में कुछ बनना था। तो इसी वजह से मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं इनको एक डिवाइन गिफ्ट मिला है यूनिवर्स की तरफ से कि ये खुद भी अपने आप को स्टडी करा लेते हैं, पढ़ा लेते हैं, समझा लेते हैं, ठीक है, एकदम फोकस्ड रहते हैं और हैप्पीनेस के साथ, पीस के साथ अपने काम को करते हैं, पढ़ाई करते हैं। इसी वजह से एक चार्म्ड एंड एनलाइटेंड लाइफ दिखाई दे रहा है। इनका लाइफ ऐसा है कि जैसे ये खुद में ही अकेले ही कंप्लीटेड है, ठीक है, इनको किसी और की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब आप इस पर्सन के लाइफ में होगे तो ये बहुत ही ज़्यादा आपको लेकर फील करने लगेंगे, आपको लेकर सोचने लगेंगे कि हाँ, कोई ना कोई ऐसा इंसान आया है तो मुझे उसके साथ होना चाहिए, ठीक है, कि कभी ना कभी किसी एक ऐसे पार्टनर की तो ज़रूरत पड़ती है। तो आप इस पर्सन को बहुत पैम्पर करेंगे, बहुत ख्याल रखेंगे इस पर्सन का, ठीक है। और ये पर्सन भी धीरे धीरे करके, धीरे धीरे करके आप जो भी एक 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 स्टेप लेंगे ना, एक एक सॉलिड स्टेप लेंगे, उसके बाद ये कभी जो पर्सन है पीछे हटने वाले नहीं है। तो बहुत ही प्लानिंग के साथ, स्ट्रैटेजी के साथ, अच्छे खासे सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ ये पर्सन आगे बढ़ेंगे। ये हो सकता है थोड़ा सा वक्त ले, जिसके वजह से आपको थोड़ा सा चीज़ें जो है कॉम्प्लेक्स लग सकती है, थोड़ा सा लगेगा कि पता नहीं सीरियस है या नहीं, लेकिन ये पर्सन सीरियस होंगे। ये वो इंसान होंगे जो कि एक बार जो स्टेप ले लिया तो उसके बाद पीछे नहीं हटना। तो इसलिए कभी भी ये रिलेशनशिप में स्टेप लेंगे तो सोच समझ कर आगे बढ़ेंगे। बहुत ज़्यादा इस पर्सन के अंदर फेथफुलनेस होगा, इसलिए ये फेथफुलनेस जो है, ये पर्सन का जो फेथफुलनेस है आपके साथ कभी बेईमानी नहीं करने देगा, ठीक है। और हाई लेवल की अंडरस्टैंडिंग आप दोनों के बीच में ज़रूर से ज़रूर बन जाएगी। पहली बात तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके ये बहुत अच्छे दोस्त बनेंगे, इस पर्सन के साथ बहुत अच्छे से टाइम स्पेंड करोगे, डिवाइनली कनेक्टेड इस पर्सन के साथ आप फील करेंगे। उसके बाद क्या होगा, तो यहाँ पे कार्ड है आपके लिए, आप दोनों के बीच देखिए आपके पर्सन जो है ना वो आपके बारे में हर वक्त बहुत ही ज़्यादा सोचा करेंगे। अगर आपको ऐसा लगेगा कि ये पर्सन मुझे इग्नोर कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है, ऐसा कोई इंसान आपकी लाइफ में अभी भी हो सकता है। आपको लगता होगा कि ये तो मुझे ध्यान दे, नहीं देते मेरे ऊपर, ये तो मुझे इग्नोर करते हैं, पर ऐसा नहीं है। जब भी अकेले टाइम में होते हैं ये आपके बारे में ही सोचते हैं, क्योंकि मुझे यहाँ पे एक टेलीपैथिक कनेक्शन दिखाई दे रहा है और उसके साथ साथ एक एंजेलिक कनेक्शन आप दोनों के बीच में, एक ट्विन फ्लेम कनेक्शन हो सकता है, ठीक है। ना चाह के भी ये पर्सन आपके बारे में बहुत सोचते हैं और जब सोचते हैं तो उनको बहुत ही ज़्यादा अच्छा फील होता है। कुछ ऐसा फील होता है जैसे इन्होंने कुछ गेन कर लिया हो, बहुत हैप्पी फील करते हैं, ठीक है, इनको हैप्पी हैप्पी सा फील होता है और आपको भी फील होता होगा। इसी वजह से यहाँ पे मुझे 90% लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन ऑलरेडी है आपके लाइफ में।
नाइन सेवेंटी से लेकर नाइन्टी परसेंट लोग और थर्टी परसेंट लोगों के लिए कोई न्यू पर्सन हो सकते हैं। तो बात यहाँ पे यह है कि आपके ये क्रश है, ये पर्सन आपके लाइफ में है, तो यहाँ पे अब देखिए कोई भी चीज़ जो आपको खुशी दे रहा हो, अच्छा फील करा रहा हो, ठीक है, तो उसके तरफ चीज़ें अट्रैक्ट होती है। पॉजिटिव वे में ये पर्सन आपकी तरफ अट्रैक्टेड होते हैं। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि जब ये अट्रैक्टेड होते हैं, आपके बारे में सोचते हैं, इनको बहुत अच्छा फील होता है, एम्पावर सा फील करते हैं, तो ये पर्सन आपको हमेशा अपने ड्रीम में भी देखते हैं, ठीक है। ये पर्सन के ड्रीम में, विजन में आप बस चुके हैं, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो अगर आपके नज़र में कोई ऐसा पर्सन है जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं कि क्या वो इंसान है, तो ये वो इंसान मुझे दिखाई दे रहे हैं। साथ साथ अगर आपको डिटेल रीडिंग चाहिए, personal reading चाहिए, तो कॉन्टैक्ट ज़रूर कीजिएगा। इसमें जो आप रीडिंग लेंगे ना, तो आपको थाउजेंड परसेंट क्लैरिटी मिल जाएगी कि वो पर्सन आपके लिए सही है या नहीं। वैसे किसी भी टॉपिक पे आप रीडिंग ले सकते हैं, ठीक है। दुनिया के किसी भी कोने में तो भी रीडिंग ले सकते हैं Gmail एंड इंस्टा आईडी के थ्रू। स्क्रीन पे शो किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको इंस्टा आईडी का जनरल लिंक मिल जाएगा, Gmail पे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। वेल, यहाँ पे नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, सबसे पहली बात, तीनों के तीनों कार्ड पेंटिकल्स के हैं, तो टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न डेफिनेटली इस पर्सन का ज़ोडिएक साइन होगा ही होगा। एकदम मतलब 90 से 95% लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन का ये ज़ोडिएक साइन हो सकता है। उसके बाद ये पर्सन जो है एरिस, लियो, सैजिटेरियस भी हो सकता है। आपके ये पर्सन जो है मुझे बहुत ही ज़्यादा ओपन माइंडेड दिखाई दे रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा फ्लर्टी है। अब देखिए, ऐसा नहीं कि सबके साथ फ्लर्ट करते रहते हो, लेकिन जिसके साथ ओपन हो चुके हैं, जिसके साथ घुल मिल चुके हैं, उसके साथ क्यों नहीं फ्लर्ट करेंगे, उसके साथ क्यों नहीं रोमांस करेंगे। तो ये चीज़ होगा कि आपके जो पर्सन है वो आपको लेकर बहुत ही ज़्यादा मोटिवेटेड रहेंगे, डर नहीं होगा इस पर्सन के अंदर किसी भी चीज़ को लेकर, ठीक है। आपको खोने का डर हो सकता है, लेकिन उसके अलावा और कोई डर नहीं हो सकता है, ठीक है। आपके साथ आगे बढ़ना चाहेंगे, चेंज होना चाहेंगे, इनस्टेबिलिटी आप दोनों के बीच में शुरुआत में रहेगी, लेकिन वो धीरे-धीरे ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। आपके जो पर्सन है इनके अंदर गुडनेस कूट-कूट के भरा है, प्रॉस्पेरिटी इनके लाइफ में है। ये किसी को प्यार करना चाहते थे, पर इतने जल्दी कोई मुझे प्यार करने वाला मिल जाएगा, इनको ऐसा फील होगा जब आपसे ये मिलेंगे तो इनको थोड़ा विश्वास नहीं होगा कि यही मेरी ट्रू पार्टनर है, ठीक है, यही मेरी ट्विन फ्लेम है। तो ये थोड़ा सा विश्वास करने के लिए टाइम ले सकते हैं, क्योंकि ये इमोशनल वर्नेबल पर्सन हो सकते हैं, इमोशनली कमज़ोर पर्सन हो सकते हैं। तो ये नहीं चाहेंगे कि मेरा कहीं दिल टूट जाए, इसलिए ये पर्सन को पहले विश्वास नहीं होगा कि आप ही वो इंसान हैं, तो थोड़ा वक्त ले सकते हैं और जब वो समझ जाएंगे तो वो आपसे बहुत प्यार करेंगे। आप दोनों के रिश्ते में बहुत फोकस होगा, क्लैरिटी होगी, चाहे कितने भी खूबसूरत लोग आपके सामने आ जाए, ठीक है, अपने जेंडर के अकॉर्डिंग कीजिएगा, तो भी इनका ध्यान आपके ऊपर होगा, आपका ध्यान इनके ऊपर होगा। आप जैसे कि अपने आप को बिल्कुल ओपन कर लेंगे, ठीक है, बहुत सारा वेल्थ और गुड हेल्थ आपके लाइफ में होगा और साथ साथ आपके जो पर्सन है वो एक मिरेकल वर्कर हो सकते हैं। तो इसीलिए खुद के लाइफ को तो चेंज किया ही चेंज किया है, साथ साथ आपके लाइफ को भी चेंज करेंगे। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन आपको एकदम क्वीन वाला ट्रीटमेंट देंगे, ठीक है। आप इस पर्सन के साथ घूमने फिरने के लिए ओकेजन हो गया, पार्टी हो गया, ट्रिप हो गया, तो वो सब के लिए भी जा सकते हो। अब यहाँ पे कार्ड है आपके लिए six of pentacles, ten of two of swords, emperor and the empress. Oh my god, that's great. एकदम परफेक्ट जोड़ी आप दोनों की दिखाई दे रही है, ठीक है। इस जोड़ी में मुझे कोई कमी नहीं दिखाई दे रही है, एकदम परफेक्ट जोड़ी होगी। देख सकते हो द इम्प्रेस द एम्परर लिखकर क्लेम कर सकते हैं, four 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 three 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 लिखकर एनर्जी को क्लेम कीजिए। देखिए आप जैसे पर्सन को अपने लाइफ में चाह रहे हैं वैसे ही एग्जैक्ट ये पर्सन होंगे, बहुत रोमांटिक, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल, बहुत सारा पैसा, धन दौलत, ठीक है, सब होगा। और जैसे इनको चाहिए एक बहुत प्यारी सी पर्सन, मेरी फैमिली को समझने वाली या मेरे साथ फैमिली क्रिएट करने वाली, ठीक है, बहुत समझदार, बहुत डाउन टू अर्थ, ठीक है, मैं सब कुछ उसके ऊपर निछावर कर दूंगा, तो वैसे ही आप इनको लगने वाले हो, ठीक है। तो एकदम परफेक्ट जोड़ी है, एकदम एक दूसरे के लिए बने हुए हो। एंड यहाँ पे या तो सोलमेट होंगे, ठीक है, यहाँ पे ट्वेंटी से थर्टी परसेंट चांसेस है सोलमेट के एंड seventy percent eighty percent chances है कि ये पर्सन आपकी ट्विन फ्लेम है, ठीक है। आप दोनों का मुझे एक बहुत सॉलिड रिलेशन दिखाई दे रहा है और सॉलिड कपल लग सकते हो, पावरफुल कपल आप दोनों साथ में दिखाई पड़ेंगे। आप दोनों की शादी तो डेफिनेटली होगी ही होगी, थाउजेंड परसेंट चांसेस है। इससे बेहतर पर्सन कोई नहीं होगा आपके शादी के लिए, मैरिज के लिए, ठीक है। तो ये पर्सन आपके लाइफ में तीन से चार वीक के अंदर आ सकते हैं या तीन से चार महीने भी लग सकते हैं। शुरुआत में आपके पर्सन के मन में कंफ्यूजन ज़रूर होगा, ठीक है, कि इतना मुझे कैसे कोई परफेक्ट पार्टनर मिल गया, आपको भी लगेगा, लेकिन धीरे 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 ये अपने किस्मत पे भरोसा करने लगेंगे, ठीक है, और आप भी अपनी किस्मत पे भरोसा करने लगोगे, जिसके वजह से आप दोनों के बीच में जो प्यार है वो बढ़ने लगेगा। टू ऑफ सोर्ड्स, शुरू में आपको कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना पड़ सकता है इस रिश्ते में या इस रिश्ते के ग्रोथ के लिए, या तो शुरुआत में या एकदम बीच में, ठीक है, एक बहुत बड़ा डिसीजन लेना पड़ सकता है, एक कॉम्प्लेक्स डिसीजन जो कि पेनफुल चॉइस हो सकता है। हो सकता है कि ये जो पेनफुल चॉइस है आपको आपके फैमिली से अलग करे, क्योंकि ये पर्सन तो आपके लिए परफेक्ट होंगे, ये पर्सन आपको सब कुछ प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है, ये पर्सन खुद गरीबों की बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, चैरिटेबल ये पर्सन है, तो आपको लगेगा कि जब ये पर्सन इतने ज़्यादा अच्छे हैं तो ये मेरे लिए क्यों नहीं अच्छे होंगे, जबकि ये तो मेरे फ्यूचर, अ, हस्बैंड फ्यूचर वाइफ बनेंगी। तो ये चीज़ होगा। तो उस वक्त आपको हो सकता है कि अगेंस्ट जाके अपने फ्रेंड्स के, फैमिली के आपको कोई पेनफुल चॉइस करना पड़ सकता है, ठीक है, जो आपके रिश्ते को बहुत आगे लेकर जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं कि जब ये पर्सन आपके लाइफ में आएंगे तो क्या इम्प्रूवमेंट होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपके लाइफ में जो भी काम करोगे वो आपका सक्सेसफुल होगा, बेटर टाइम होगा। अभी जो भी आपका लाइफ है ना, उससे तो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन लाइफ होगा। निगेटिविटी आपकी लाइफ से सारी ख़त्म हो जाएगी, ठीक है, कोई निगेटिविटी नहीं रहेगी। उसके बाद ब्लेसिंग्स आपको आपकी मदर जो है बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर सकती है आपके इस रिश्ते को। आपकी जो मदर होंगी या उनकी जो मदर होंगी वो बहुत ही सपोर्टिव होंगे, ठीक है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बहुत ही ज़्यादा आपके लिए लकी हो सकते हैं। ऑलराइट, और इन्फॉर्मेशन क्या है देखते हैं यहाँ पे।
मुझे ऐसा लग रहा है कि समथिंग न्यू, कोई न्यू पर्सन हो सकते हैं। और वैसे आप पहले बहुत सारे रिलेशनशिप में रहे होंगे, आपको लगता होगा कि पता नहीं प्यार है या नहीं है, लेकिन इस पर्सन के साथ रहोगे तो आपको लगेगा कि हाँ, दुनिया के किसी भी कोने में रहोगे, आप इनसे दूर भी रहोगे तो भी आपको लगेगा कि हाँ, मुझे कोई प्यार कर रहा है, कोई मुझे देख रहा है, कोई मुझे समझ रहा है, कोई मेरी केयर कर रहा है, कोई मेरे बारे में सोच रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको ये भी फील होगा एक्साइटमेंट, आप दोनों के बीच में जो स्पार्क है, जो एक्साइटमेंट है, वो ज़िंदगी भर बना हुआ रहेगा। और इस पर्सन के साथ होने के बाद बहुत ही जल्दी इस पर्सन से आपकी शादी भी होगी, फ्यूचर में भी आपका जो करियर लाइफ है, प्रोफेशनल लाइफ है, वो सक्सेसफुल होगा। नेम फेम वाले ये पर्सन हो सकते हैं, ठीक है। और ये पर्सन जो है मटेरियल गेन ही कराएंगे, रोमांस बहुत होगा आप दोनों के रिश्ते में, बहुत पावरफुल कपल आप लोग होगे, ठीक है। मटेरियल गेन कहने का मतलब है कि किसी चीज़ की जो है कमी नहीं महसूस होगी, ठीक है। कोई कमी आप दोनों के बीच में नहीं रहने वाला है, ठीक है। आप दोनों बहुत ही ज़्यादा एक दूसरे को फुलफिल करोगे, कंप्लीट फील कराओगे। देखते हैं ये इतने ब्यूटीफुल पर्सन आपकी लाइफ में कब तक आएंगे। सबसे पहली बात, ये पर्सन आपकी लाइफ में आएंगे लेकिन थोड़ा डिले होगा। क्लैरिफाई करते हैं क्योंकि हैंगमैन की एनर्जी है तो उसको क्लैरिफाई करते हैं कब तक आएंगे। जुलाई या अगस्त के टाइम में ये पर्सन आपकी लाइफ में आएंगे। जुलाई के टाइम तो हो सकता है ये पर्सन आपकी लाइफ में आ चुके हैं, या स्प्रिंग के टाइम में आ सकते हैं, या फिर ट्वेंटी अगस्त तक, या फिर पूरा अगस्त मंथ ही आप मान लीजिए आपकी लाइफ में आ सकते हैं। ऑटम सीजन हो सकता है, या फिर ट्वेंटी थ्री सितंबर से लेके ट्वेंटी टू अक्टूबर के बीच में। देखिए फिर से ऑटम सीजन है, तो ऑटम सीजन में इस पर्सन से आपकी मुलाकात डेफिनेटली होगी, ठीक है। फोर कार्ड्स यहाँ पे और भी लेंगे, देखते हैं timing. With in a week, एक वीक के अंदर विंटर सीजन टू कार्ड और। So please God give me accurate message. आप लोग अलाइन रहिए ताकि आप सभी के लिए ही परफेक्ट मैसेज आए। एंड टू कार्ड्स है यहाँ पे आपका दिसंबर के टाइम में, मुझे तो ऐसा लग रहा है विंटर टाइम में ही ये पर्सन आपके लाइफ में आएंगे, ठीक है। और कुछ लोगों के लिए अगर मिल जाते हैं तो within two week, within two week ये पर्सन आपके लाइफ में आएंगे, नहीं तो फिर दिसंबर के मंथ में आपको मिलेंगे। और कुछ लोगों का तो ऐसा लग रहा है कि जून जुलाई के मंथ में आप मिले हो इस पर्सन से। वेल, यहाँ पे देखते हैं कि आपके पर्सन का नेम इनिशियल क्या है। सो, जल्दी से बताइए, God give me accurate message for my dear viewers. सबसे पहले है यहाँ पे एन, मे बी आर भी हो सकता है, के भी हो सकता है, एक्स भी हो सकता है। और क्या हो सकता है name initial? F, V, S, four last Y, H, Q and last one is G, ठीक है। तो ये सारे हो गए नेम इनिशियल। उसके बाद यहाँ पे है आपका स्टेट। सबसे पहले आंध्र प्रदेश के हो सकते हैं, देन ये पर्सन लद्दाख के हो सकते हैं, देन पंजाब, तेलंगाना, कहाँ से होंगे गॉड, इनके ट्रू लव पार्टनर कहाँ से होंगे? तमिलनाडु, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, फोर लास्ट होगा वो होगा आपका पुडुचेरी, Andaman and Nicobar island, Gujarat के भी हो सकते हैं। And last one is, please God give me accurate message, कहाँ से हैं इनके पर्सन, कहाँ से हैं इनके पर्सन, मेरे व्यूअर्स के पर्सन कहाँ से हो सकते हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो पर्सन है आपके, um, just one card give me one, यहाँ पे महाराष्ट्र के हो सकते हैं आपके पर्सन, ठीक है। तो ये सारे हो गए स्टेट्स। अब मैं आपको बताऊंगी आपके जो पर्सन है वो आपको क्या अनकही बातें बताना चाहते हैं, क्या लव लेटर देना चाहते हैं। ओके, सबसे पहले लव लेटर की बात की जाए तो ये कहना चाहते हैं आपको, ओके, सबसे पहली बात यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि ये जो आपके ट्रू लव है बड़े ही मिस्टीरियस पर्सन बन के इंटर कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सारी बातें बाद में बताएंगे, कुछ निगेटिव नहीं होगा लेकिन बताएंगे। ये पर्सन हमेशा ही आपको दुनिया के किसी भी कोने में रहेंगे, हमेशा सिर्फ और सिर्फ आपको ही मिस करेंगे, आपकी ही बातें याद करेंगे, ठीक है। और इनको ये भी पता होगा कि आप भी बहुत प्यार करते हो, आप भी इनको मिस कर रहे हो। ये पर्सन जो है कभी-कभी हेजिटेट करेंगे। शुरुआत में मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन बहुत शाई हो सकते हैं, ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा हेजिटेट करने वाले हो सकते हैं, अपनी फीलिंग को जल्दी बताने वाले नहीं हो सकते। ये इंसान आपके लाइफ में है, फिर भी मतलब आपको लगता होगा कि ये तो मुझे देखते हैं, ये तो मुझे पसंद करते हैं, ये तो मुझे ऐसा लग रहा है इनकी, अ, सोच से या फिर इनकी देखने के तरीके से आपको लगता होगा कि हाँ ये मुझे पसंद तो करते हैं, पर क्यों जो है बताते नहीं अपनी फीलिंग को, क्या कंफ्यूज है? तो देखिए कंफ्यूज भी हो सकते हैं और ऐसा भी हो सकता है कि ये पर्सन हेजिटेट करते हो, ठीक है, हेजिटेट करते हो। हो सकता है इन्होंने कभी भी अपने लाइफ में अपने फीलिंग्स को किसी के साथ शायद शेयर नहीं किया है, इसलिए ये पर्सन फर्स्ट टाइम शेयर करने में घबरा रहे हैं, डर रहे हैं। तो इनका ये होगा उम्मीद कि कहीं आप ही आके प्रपोज कर दो फर्स्ट टाइम, ठीक है, ये चीज़ है। उसके बाद क्या है यहाँ पे, please God give me accurate message, I want to see you. ये पर्सन हर वक्त, हर समय, हर पल आपको ही देखना चाहेंगे, ठीक है। उसके बाद ये पर्सन कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है प्रेजेंट के या क्रश वगैरह है, तो ये कहना चाहते हैं मुझे माफ़ कर दो, इनसे कुछ गलती हुई है, और ये कहना चाहते हैं please come back, you are not with me, I am lonely as can be. देखिए यहाँ पे ऐसा हो सकता है जब आप दोनों का रिलेशनशिप होगा तो अगर आप इनसे दुखी हो, आप इनसे गुस्सा हो, किसी कारण की वजह से इस पर्सन से अल-, अकेले हो चुके हो, दूर हो चुके हो, अलग हो चुके हो, तो ये पर्सन आपको ये कहना चाहते हैं कि, या फिर इन फ्यूचर ये कहना चाहेंगे कि अगर तुमने मुझे छोड़ दिया या फिर तुम मेरे साथ नहीं हो तो मैं अपने लाइफ में सबसे ज़्यादा अकेला फील करने वाला, इस दुनिया पे सबसे ज़्यादा, अ, लोनली फील करने वाला इंसान हो जाऊंगा या हो जाऊंगी। आज आई जेन्युइनली लव यू, आपके पर्सन आपको जेन्युइनली लव करेंगे, ट्रू लव, ठीक है। No one can ever take your place in my heart. और इस तरह का ये ट्रू लव होगा जिसमें कि आपकी ही जगह होगी और ये जगह कोई नहीं ले सकता। साथ साथ यहाँ पे, यहाँ पे ये पर्सन कहना चाहेंगे hope you will understand me. ये पर्सन आपको हमेशा अच्छे तरीके से बिना कोई रफ लैंग्वेज यूज़ किए हुए, बिना कोई अब्यूसिव वर्ड यूज़ किए हुए अच्छे से चीज़ों को समझाएंगे, बताएंगे। उसके बाद है इस पर्सन की तरफ से आपके लिए song call me maybe by, एक सेकेंड, टू कार्ड्स हैं यहाँ पे, आप देख सकते हैं। Call me maybe and my dilemma by Selena Gomez, ठीक है, ये दोनों सॉन्ग आपके पर्सन जो है डेडिकेट कर रहे हैं। उसके बाद इंचैंट की एनर्जी है एंड बैक टू दिसंबर, ये दोनों सॉन्ग आपके पर्सन डेडिकेट कर रहे हैं। दोनों ही सॉन्ग टेलर स्विफ्ट के द्वारा है। और यहाँ पे कुछ सॉन्ग्स देखते हैं जो आपके पर्सन डेडिकेट कर रहे हो, ठीक है। ये पर्सन को आपके साथ घूमना फिरना, डेटिंग पे जाना बहुत पसंद होगा। You are still the one, ये पर्सन आपको हमेशा टॉप प्रायोरिटी पे रखेंगे, ठीक है। Somebody that I use to know, ये सॉन्ग भी आपके पर्सन आपको डेडिकेट कर रहे हैं। And last one blank space by Taylor Swift. तो ये सारे सॉन्ग्स आपके पर्सन आपको डेडिकेट किए एंड ये सारे सॉन्ग्स के थ्रू आपको ये बताना चाहते हैं आपके पर्सन कि मुझे तुम्हें टच करने में, मुझे तुम्हें फील करने में, किस करने में बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। मैं अब अपने लाइफ में अकेले नहीं रहना चाहता या फिर अकेले नहीं रहना चाहती, मुझे तुम्हारे साथ ही रहना है। इस तरीके से ये पर्सन आपको चीज़ें बता रहे हैं। अब देखते हैं ये पर्सन कौन से कंट्री के होंगे। यूनाइटेड किंगडम के हो सकते हैं, मे बी ये पर्सन जो है कनाडा के भी हो सकते हैं, आप भी हो सकते हो, ठीक है। और ये बात ध्यान रखिएगा कि दुनिया के किसी भी कोने में तो भी आप अपनी personal reading ले सकते हैं। Gmail एंड इंस्टा आईडी का जेन्युइन लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। सिंगापुर के हो सकते हैं, सुदान, देन ये पर्सन जो है बेल्जियम के हो सकते हैं, देन यहाँ पे आपका है Kyrgyzstan, Brazil. Please God give me accurate message, कहाँ से है इनके पर्सन, स्पेन। देन ये पर्सन आपके नॉर्वे के हो सकते हैं, श्रीलंका, जापान, यूएसए के भी हो सकते हैं। तो ये सारे कंट्रीज़ मैंने देखे, और भी कंट्रीज़ मैं आपको बताऊंगी। सो, बिल्कुल positivity बना के रखिए। सबसे पहले तो यहाँ पे आपका ऑस्ट्रेलिया है, मालदीव्स है, पाकिस्तान है, और देखते हैं फोर लास्ट। सबसे पहले है यहाँ पे आपका Georgia, the Bahamas, Tuvalu and last one is, last one है आपका निकारागुआ, ठीक है। तो ये सारे जो कंट्रीज़ हैं जहाँ से आपके पर्सन हो सकते हैं, निकारागुआ नॉर्थ अमेरिकन कंट्री हुआ आपका। अब यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी आपके जो पर्सन है वो लुक्स वाइज, अ, फिजिकल अपीयरेंस इस पर्सन का कैसा है। तो फेयर हो सकते हैं आपके पर्सन, ज़्यादा नहीं, कुछ भी लूँगी, फेयर फिर से है। एंड यहाँ पे आपका है नेचर में टॉकेटिव है, आपके पर्सन का फुल लिप्स हो सकता है और टॉल नोज होगा। और देखते हैं सेंसिटिव होंगे आपके पर्सन आपको लेकर, अ, बहुत लवली, बहुत क्यूट हो सकते हैं। Then ocean blonde hair colour हो सकता है, मार्वलस लुक हो सकता है, डार्क आईज हो सकता है। लास्ट वन इज बफ इस पर्सन की एनर्जी है and short hair and almond eyes, ठीक है। तो होप आपको क्लैरिटी मिली होगी, समझ में आया होगा। मैं प्रे करती हूँ कि आप सभी लोगों को आपके पसंदीदा पर्सन मिले और सच्चा पार्टनर मिले, ठीक है। क्लेम कीजिए इस एनर्जी को टू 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 लिखकर या फिर इलेवन इलेवन लिखकर, और personal reading के लिए आप लोग कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू।
स्क्रीन पे भी शो किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। दुनिया के किसी भी कोने में है, आराम से कांटेक्ट कर सकते हैं। सो चलते हुए टेक के अपने ख्याल रखिएगा, अपने फैमिली का भी।